Hello, am I audible?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो आज हम लोग जॉन रॉल्स को कंप्लीट करने वाले हैं और टाइम बचेगा तो जितना क्वेश्चन बच गया था 2004 के पेपर वाला उसको भी हम लोग देख के कंप्लीट कर लेंगे। तो जॉन रॉल्स को बड़ा शॉर्ट में हम ले जा रहे हैं क्योंकि जॉन रॉल्स तो आप लोग के सिलेबस में भी नहीं है। तो जो जो क्वेश्चन आएगा बस वो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या जॉन रॉल्स से पूछा जाएगा, वो हम लोग डिस्कस करके इस चैप्टर को जल्दी से कंप्लीट करने का कोशिश करते हैं। ओके, सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है जॉन रॉल्स से रिलेटेड कि जॉन रॉल्स जो है ना, ये ट्वेंटी सेंचुरी के, हाय ईशान, कल आप शायद क्लास में ज्वाइन नहीं किए थे राइट? हम आपको ढूंढ रहे थे कल। ओके, तो जॉन जॉन रॉल्स के बारे में हम लोगों को क्या ध्यान में रखना है? ओके ओके, अच्छा कोई प्रॉब्लम नहीं, take care of yourself Ishan, you are doing very good. तो जॉन रॉल्स के बारे में क्या हम लोगों को ध्यान में रखना है कि जॉन रॉल्स जो है वो आपके ट्वेंटी सेंचुरी के ग्रेटेस्ट थिंकर हैं, ट्वेंटी सेंचुरी के, ओके, ग्रेटेस्ट थिंकर हैं। जैसे इमर्सन कहते हैं कि आपका जो इंटायर वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है that is the footnotes of Aristotle and Plato. मतलब जितना भी आपका पहले के चिंतन आपको देखने को मिलेगा सब एरिस्टोटल। जॉन रॉल्स आपके सिलेबस में है? ड्यू ड्यू के सिलेबस में मेरे ख्याल से जॉन रॉल्स नहीं है। ठीक है, तो आप समझ जाइएगा जॉन रॉल्स के बारे में जो जो मोटा मोटा बात हम बता दे रहे हैं, टेंशन नहीं लेना है। तो जॉन रॉल्स के बारे में कहा जाता है कि जॉन रॉल्स का ही फुट नोट्स है, जितना भी आपको मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी और फिलॉसफी देखने को मिलेगा सब जॉन रॉल्स के इर्द गिर्द घूमते हुए दिखाई देगा। अर्थात जॉन रॉल्स जो हैं वह आधुनिक चिंतन में, राजनीतिक विज्ञान में केंद्र में है और बाकी सभी के सभी चिंतक इनके आसपास घूमते हुए दिखाई देते हैं। आप कम्युनिटेरियंस की बात करें, माइकल वाल्जर, माइकल सैंडल, सब इनका क्रिटिसिज्म करते हैं और अपने थ्योरीज को देते हैं। आप रॉबर्ट नॉजिक की बात कर लें, इनके आसपास घूमते हुए दिखाई देंगे। आप अमर्त्य सेन की बात कर लें, अमर्त्य सेन भी इनको क्रिटिसाइज करते हैं। तो ये सब जितने भी आपके मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरिस्ट माने जाते हैं महान महान, वो जॉन रॉल्स के आसपास ही आपको दिखाई देंगे घूमते हुए और जॉन रॉल्स को ही रेफरेंस पॉइंट मानकर वो अपने थ्योरीज को देते हैं। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। सबसे पहला बात, जॉन रॉल्स अपनी थ्योरी क्यों और कब दे रहे हैं ये जानना बहुत आवश्यक है इनको चिंतन, इनके चिंतन को समझने के लिए। तो जॉन रॉल्स जो हैं वो अमेरिका के रहने वाले थे, यूएसए के रहने वाले थे। अब जब जॉन रॉल्स अपने थ्योरीज को दे रहे हैं तो उस समय दो बहुत ही अहम घटना अमेरिका से लिंक होकर घट रही है। सबसे महत्वपूर्ण घटना तो आपको कोल्ड वॉर देखने को मिलेगा।
जिसमें अमेरिका अपने आप को जो है सबसे सुपीरियर साबित करता था और कहता था कि जो लिबरलिज्म है, लिबरलिज्म से बेहतर कोई वैल्यू सिस्टम नहीं हो सकता और कैपिटलिज्म से बेहतर कोई भी इकोनॉमिक सिस्टम नहीं हो सकता। क्योंकि लिबरलिज्म का जो इकोनॉमिक डायमेंशन है ना, जो उदारवाद का जो आर्थिक आपका डायमेंशन देखने को मिलता है, उसी को हम कैपिटलिज्म कहते हैं। अर्थात लिबरलिज्म, उदारवाद और पूंजीवाद में एकदम सीधा सीधा संबंध आपको देखने को मिलेगा। जो आपका उदारवाद होता है उसका जो आर्थिक आयाम होता है, हम उसी को पूंजीवाद कहते हैं। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। तो कोल्ड वॉर चल रहा था उस टाइम में। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण घटना ये घट रही थी अमेरिका में कि अमेरिका में अनरेस्ट था। कैसा अनरेस्ट था? तो सिविल अनरेस्ट था। आपको पता होगा ब्लैक राइट मूवमेंट चल रहा था उस समय में नाइनटीन सिक्सटीज के टाइम में, और black right movement Mahatma Gandhi से भी काफी ज्यादा इंस्पायर्ड होता है और उसको Martin Luther King junior, Martin Luther junior जो है उसको लीड कर रहे होते हैं। और अमेरिकन को, जो ब्लैक अमेरिकन है, उनको इक्वल सिविल राइट्स दिए जाते हैं उस समय। तो जॉन रॉल्स ने सोचा कि अमेरिका में अभी सिचुएशन नॉर्मल नहीं है और अगर हमें सिचुएशन को नॉर्मल बनाना है तो हमें जस्टिस के कुछ ऐसे प्रिंसिपल, कुछ ऐसे सिद्धांतों को प्रतिपादित करना होगा, प्रोपाउंड करना होगा, जिससे जो ये सिविल अनरेस्ट है ये शांत हो जाए और लोगों के बीच में अच्छे से जो है जस्टिस जो है स्थापित हो जाए। तो इस समय जॉन रॉल्स अपनी थ्योरी दे रहे हैं। जॉन रॉल्स को सब क्रिटिसाइज भी करते हैं। जॉन रॉल्स को क्रिटिसाइज इसलिए करते हैं कि जॉन रॉल्स अपना सिद्धांत, सबका मानना यह है बाकी चिंतकों का कि अमेरिका के सुप्रीमेसी को दिखाने के लिए जॉन रॉल्स अपना सिद्धांत दे रहे होते हैं, क्योंकि जॉन रॉल्स का जो जस्टिस का जो सिद्धांत होता है वो किस पर आधारित होता है? वह लिबरलिज्म पर आधारित होता है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा, वह उदारवाद की विचारधारा पर आधारित होता है। इसीलिए जॉन रॉल्स के बारे में कई बार कहा जाता है कि जॉन रॉल्स ने तो अमेरिका का पक्ष रखा है अपने जस्टिस के सिद्धांत को देकर, लेकिन जॉन रॉल्स जो है वह अपने आप को इम्पार्शियल जितना, हाँ बोलिए उदित।
तो मेरा ना नेटवर्क इशू की वजह से थोड़ा लेट ज्वाइन हुआ है, आप प्लीज दोबारा बता सकते हैं आपने क्या बताया है, बस छोटे छोटे पॉइंट्स।
हम्म। अच्छा, छोटे छोटे पॉइंट्स ये हैं कि जॉन रॉल्स ट्वेंटी सेंचुरी के बहुत ही बड़े थिंकर हैं। मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर्स में अगर हम बात करें तो इनकी जो है बहुत मतलब बहुत महत्वपूर्ण है और इनकी गिनती शीर्ष पर की जाती है। He is the top most of all the thinkers. दूसरा बात मैंने बताया कि जैसे प्लेटो और एरिस्टोटल के इर्द गिर्द पूरा का पूरा वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलोसफी घूमता है, उसी प्रकार से जॉन रॉल्स के इर्द गिर्द जो है पूरा का पूरा मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी घूमता है। जितने भी आपके चिंतक देखने को मिलेंगे, जैसे कम्युनिटेरियन में माइकल वाल्जर हो गए, जैसे मैं रॉबर्ट नॉजिक हो गए लिबर्टेरियन में। हाँ लक्ष्मी बोलिए, राजलक्ष्मी।
हाँ बोलिए।
सर एक्चुअली ना मैंने आपका दो लेक्चर नहीं देखा है तो सर मतलब पहला वाला अटेंड कर लूँ या फिर अभी वाला मतलब करूँ?
अभी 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 वाला देख सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, वो उससे रिलेटेड नहीं है पहले वाले लेक्चर से, ये समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे वही बात हम बोल रहे थे कि ट्वेंटी सेंचुरी के सबसे ग्रेटेस्ट चिंतक हैं और इन्हीं के इर्द गिर्द जो है पूरा का पूरा मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी घूमते हुए हमें देखने को मिलता है। या वो लिबर्टेरियन रॉबर्ट नॉजिक अपना विचार दें, या फिर अमर्त्य सेन अपना विचार दें, या कम्युनिटेरियन माइकल वाल्जर अपना विचार दें, ये सब इन्हीं के इर्द गिर्द घूमने को मिलेगा। या चार्ल्स बिट्स, थॉमस पोग, ये सब जितने भी चिंतक हैं, ये सब जितने भी अपने विचार देते हैं जॉन रॉल्स को केंद्र में रख के विचार देते हैं अपना। जॉन रॉल्स के चिंतन को समझने के लिए हमें जॉन रॉल्स के टाइम पीरियड में जो दो सबसे महत्वपूर्ण घटनाएं घट रही होती है उसके बारे में जानना आवश्यक है। सबसे पहला कोल्ड वॉर चल रहा होता है जिसके बारे में जानना आवश्यक है, और दूसरा ब्लैक राइट मूवमेंट चल रहा होता है अमेरिका में, मार्टिन लूथर किंग जूनियर उसको लीड कर रहे होते हैं, महात्मा गांधी से भी काफी ज्यादा इंस्पायर्ड होता है ये जो मूवमेंट होता है। तो इतना ही चीज मैंने आपको बताया। बहुत लोग जॉन लॉक पर ये आरोप लगाते हैं कि जॉन लॉक जो हैं ये अमेरिका के पक्ष को रख रहे थे अपने जस्टिस का सिद्धांत देकर, अपने न्याय का सिद्धांत देकर, क्योंकि जॉन रॉल्स का जो न्याय का सिद्धांत है वह लिबरलिज्म अर्थात उदारवाद के विचारधारा पर जो है आधारित है, और अमेरिका जो है उदारवाद का समर्थक था, अमेरिका कैपिटलिज्म का समर्थक था। जो पूंजीवाद होता है वह उदारवाद का ही आर्थिक आयाम होता है। पूंजीवाद और उदारवाद आपस में एक दूसरे से काफी ज्यादा इंटर रिलेटेड है, काफी ज्यादा एक दूसरे से संबंधित है, दोनों को हम अलग नहीं कर सकते। तो मैंने अभी तक यही बात बताया आप सबको। अब जॉन रॉल्स के जस्टिस के बारे में हमें छोटे-छोटे पॉइंट जान लेने हैं जहां से क्वेश्चन बनेंगे और हमें इस चैप्टर को एंड कर देना है। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। तो जॉन रॉल्स जो हैं, देखिए जस्टिस हमेशा से फंडामेंटल पॉलिटिकल वैल्यू रहा है मतलब सोसाइटी का, मतलब न्याय जो है हमेशा से ही समाज में बहुत महत्वपूर्ण रहा है। आप बात करें तो पूरा का पूरा जो वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी है वो न्याय के संबंध, वो पूंजीवाद मतलब कैपिटलिज्म, हाँ जी हर्षिता, पूंजीवाद मीन्स कैपिटलिज्म। जो आपका जस्टिस है उसी के इर्द गिर्द पूरा का पूरा वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी आपको देखने को मिलेगा। जैसे हम अगर शुरुआत करें वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी की तो हम प्लेटो को मानते हैं that he is the father of the political philosophy, जैसा कि आपका बेंजामिन जोएट का भी मानना है। ओके, तो हम प्लेटो के रिपब्लिक में देखें तो उसमें भी जो उनका सब टाइटल था वो था कंसर्निंग जस्टिस। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि द रिपब्लिक का सब सब टाइटल क्या है बुक का, तो उसका सब टाइटल है कंसर्निंग जस्टिस। अर्थात न्याय हमेशा से ही जो है महत्वपूर्ण रहा है और न्याय जो है एकदम फाउंडेशन स्टोन रहा है, एकदम आधारशिला रहा है किसी भी राज्य के लिए, किसी भी समाज के लिए। ओके, क्योंकि जब तक समाज में आपको जस्ट सोशल नॉर्म्स नहीं मिलेंगे, अगर आपको न्यायपूर्ण व्यवस्थाएं नहीं देखने को मिलेगी, राजनीतिक व्यवस्था या फिर सामाजिक व्यवस्था, वो समाज चल नहीं पाएगा। उस समाज में निरंतर संघर्ष होगा। There would be the continuous conflict in the society where there would be no just norms and where there would be no just social and political institution. Therefore, the justice is very important. Justice is the fundamental of any society, because if there is no justice, there would be the contradiction, there would be the conflict in society. अगर न्याय नहीं होगा तो समाज में जो है पूरी तरह से आपको संघर्ष देखने को मिलेगा। इसीलिए हमें न्यायवाद पर आधारित हमें सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्थाएं चाहिए, हमें सामाजिक और राजनीतिक मूल्य चाहिए जो कि न्याय पर आधारित हों, तभी लोग एक समाज में रह पाएंगे। और जॉन रॉल्स भी इस बात को जानते थे, इसीलिए जॉन रॉल्स का ये स्टेटमेंट बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। जॉन रॉल्स कहते हैं कि जो जस्टिस है, जो न्याय है, वो पहला सद्गुण है किसी भी सोशल इंस्टीट्यूशन का। कोई भी सामाजिक अगर व्यवस्था है, कोई भी सामाजिक संरचना है, कोई भी सोशल स्ट्रक्चर है, इंस्टीट्यूशन है या संगठन है, तो उसका जो सबसे पहला सद्गुण, सबसे पहला जो गुण होता है, वर्चू होता है, वो जस्टिस होना चाहिए। उसी प्रकार जिस प्रकार से जो ट्रुथ है, जो सत्य है, वो सबसे पहला वर्चू होता है, सबसे पहला गुण होता है किसी भी थॉट का। अगर आपने कोई थॉट, आपने कोई चिंतन दिया, तो आपका चिंतन जो है ना वो सत्यता पर आधारित होना चाहिए। अगर आपके चिंतन में सत्यता नहीं होगी तो उसे अनसाइंटिफिक करार दे दिया जाएगा, और जब किसी चिंतन को अनसाइंटिफिक करार दे दिया जाएगा तो उस चिंतन का कोई महत्व नहीं, उस चिंतन को कोई फॉलो नहीं करेगा। तो इसीलिए जो सिस्टम ऑफ थॉट है उसका पहला गुण होना चाहिए कि वो सत्य पर आधारित हो। उसी प्रकार जितने भी सोशल इंस्टीट्यूशन हैं उनका पहला गुण तो यही होना चाहिए कि वो न्याय पर आधारित हो। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे एक हम कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करते हैं, इसको समझिएगा थोड़ा। हम जेरेमी बेंथम के बारे में पहले डिस्कस कर चुके हैं। जेरेमी बेंथम जो है एक आपका मैक्सिम देते हैं जिसको बोलते हैं greatest happiness of greatest number, G H G N, greatest happiness of greatest number. अब यहाँ greatest happiness of greatest number का मतलब ये है ना कि अगर 100 लोग हैं तो आप ऐसे कानूनों को बनाइए, आप ऐसे पॉलिसीज को, आप ऐसे नीतियों को बनाइए जिससे 90 लोगों को, मतलब मैक्सिमम लोगों को मैक्सिमम बेनिफिट मिले, मैक्सिमम लोगों को मैक्सिमम हैप्पीनेस मिले। अगर 10 लोगों को अगर हैप्पीनेस नहीं भी मिलता, बेनिफिट नहीं भी मिलता तो चलेगा। तो यहां पर जो डिग्निटी का सिद्धांत है ना, डिग्निटी के सिद्धांत को।
हाँ, greatest benefit to least advantage, हाँ बिल्कुल सही बात, इस तरह से कह सकते हैं। तो ये चीज समझ में आया, जो दस लोग हैं अगर इनका कुछ ना भी हो फिर भी काम चलेगा, तो ये डिग्निटी के खिलाफ है, जो मानव का गौरव है उसके खिलाफ है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आप ही किसी गरीब समाज में पैदा होते, गरीब घर में पैदा होते, और सरकार ऐसे कानून बनाती जो सिर्फ अमीरों के पक्ष में होती, जो बिल्कुल गरीब तबके के लोग हैं उनके पक्ष में नहीं होती, तो उन गरीब तबकों का क्या इनका गलती है कि इनको खुशी नहीं मिलेगा या इनको जो है बेनिफिट नहीं मिलेगा किसी भी पॉलिसी किसी भी नीति का। तो ये यूटिलिटेरियनिज्म है, इसी को हम लोग उपयोगितावाद कहते हैं कि अगर एक आदमी का किडनी निकालने से अगर नौ आदमी का जान बच जाता है तो एक आदमी का किडनी निकाल दीजिए। लेकिन जॉन रॉल्स कहते हैं कि वो एक आदमी तुम भी हो सकते हो, और एक आदमी जब वो तुम होगे ना तो तुम समाज से पूछोगे कि आखिर मेरा क्या दोष था, मेरा क्यों किडनी निकाल रहे हो। आप बात समझ रहे हैं? ये दस लोग नहीं पूछेंगे कि आखिर मेरा क्या दोष था, आप मुझे क्यों दरकिनार कर दे रहे हैं, नब्बे लोगों को सिर्फ बेनिफिट आप देने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे आप छोड़ दे रहे हैं। तो ये जो है ना, ये greatest happiness of greatest number के प्रिंसिपल को जॉन रॉल्स इग्नोर कर देते हैं, मतलब इसको डिस्कार्ड कर देते हैं, इसको एकदम निरस्त कर देते हैं। इसीलिए अगर कोई क्वेश्चन करेगा कि जॉन रॉल्स क्या यूटिलिटेरियन है, तो बिल्कुल नहीं, जॉन रॉल्स यूटिलिटेरियन दूर दूर तक नहीं है। जॉन रॉल्स कहते हैं कि हर एक व्यक्ति का डिग्निटी, हर एक व्यक्ति के लिए न्याय होना चाहिए समाज में, इसका किडनी क्यों निकालें और नौ लोगों का भला करें, इसको भी हम लोग ठीक से रखेंगे। पूरे के पूरे समाज में जितने भी लोग हैं सबका भला होना चाहिए, ठीक है ना, ये चीज को ध्यान में रखिएगा। और यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि every person, each person possesses inviolability founded on the principle of justice. मतलब हर एक व्यक्ति जो है वो जो न्याय का सिद्धांत होगा उसमें उसका पक्ष रखा जाएगा, ऐसा नहीं कि उसको दरकिनार कर दिया जाएगा, और सबके वेलफेयर के बारे में सोचा जाएगा। ओके, किसी के वेलफेयर को हम लोग ओवरराइड नहीं करेंगे। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। हाँ, everyone matters equally, everyone matters equally, बिल्कुल सही बात है। ऐसा नहीं कि दस आदमी का किडनी निकाल के अगर एक हजार का जान बच रहा है तो बचा देते हैं, वो दस आदमी का क्या गलती था? और वो दस आदमी के अगर जगह पे इंसान खुद रहेगा तो वो भी यही सवाल पूछेगा कि हमने क्या किया कि तुम मेरे साथ ऐसा कर रहे हो, राइट। तो बाकी तो पॉइंट मैंने बता ही दिया।
हाँ ल, हाँ रॉल को हम लोग लिबरल इगैलिटेरियन कह सकते हैं, बिल्कुल ये आगे पॉइंट मैंने लिखा भी है। तो जॉन रॉल्स को जो है मैंने बताया कि सबसे महान चिंतक माना जाता है बीसवीं शताब्दी का, है ना, और इनको क्रेडिट दिया जाता है रिवाइवल ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी का। ये दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दूसरा तीसरा जो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हम बता रहे हैं। देखिए डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी क्या है, कल भी हम इसके बारे में बताए थे। तो सबसे पहले तो एक होता है नॉर्मेटिव थ्योरी या नॉर्मेटिव अप्रोच। नॉर्मेटिव अप्रोच को हम लोग ट्रेडिशनल अप्रोच भी कहते हैं, ट्रेडिशनल अप्रोच। ये जो नॉर्मेटिव अप्रोच या ट्रेडिशनल अप्रोच या थ्योरी होता है, ये मूल्यों पर आधारित होता है और ये चीजों को प्रिस्क्राइब करता है, प्रिस्क्रिप्शन करता है चीजों का, प्रिस्क्रिप्शन प्रिस्क्राइब करता है। मैं बता रहा हूं इसका मतलब क्या होता है। ये जो है और क्या करता है, ये बात करता है व्हाट ऑट टू बी, क्या होना चाहिए, व्हाट ऑट टू बी या व्हाट शुड बी, ठीक है ना, और what should be, what should be. तो जो नॉर्मेटिव पॉलिटिकल थ्योरी होता है या नॉर्मेटिव अप्रोच होता है, वह मूल्यों पर ज्यादा महत्व देता है। मूल्य जैसे में न्याय, समानता, स्वतंत्रता, ये सब मूल्य हैं राजनीति के। राजनीतिक सिद्धांत बिना इन मूल्यों की जो है वो बेकार है, बिना वो उसका कोई महत्व नहीं है। तो नॉर्मेटिव जो अप्रोच होता है ना, वह मूल्यों को महत्व देता है। न्याय, स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, इन सबको महत्व देता है। उसके बाद वो प्रिस्क्राइब करता है चीजों को, को क्या होना चाहिए। अगर समाज में अगर अभी कुछ गलती हो रहा है, अगर समाज में कुछ संघर्ष हो रहा है, तो उस संघर्ष को कैसे ठीक किया जाए, प्रिस्क्राइब करता है चीजों को। प्रिस्क्राइब माने बताता है कि क्या होना चाहिए, व्हाट ऑट टू बी, ठीक है ना। इसीलिए हम लोग इसको फिलोसॉफिकल अप्रोच भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? फिलोसॉफिकल अप्रोच भी इसको कहते हैं। फिलोसफी से इसको हम लोग रिलेट करते हैं। ओके, इसको ध्यान में रखिएगा, फिलोसफी से रिलेट करते हैं क्योंकि ये बात करता है क्या होना चाहिए, मूल्यों पर ज्यादा जोर देता है। और ये बहुत बेहतर था। राजनीति में जो फिलॉसफी है उसका एक महत्व है। हम बिना फिलॉसफी के राजनीति की कल्पना नहीं कर सकते, क्योंकि राजनीतिक विज्ञान का कहीं ना कहीं उदय फिलॉसफी से ही हुआ है। प्लेटो एक फिलोसफर थे, राजनीतिक चिंतक से पहले वह एक फिलोसफर थे। सोक्रेट, सो, जो सुकरात हैं वह पहले एक फिलोसफर थे, बाद में राजनीतिक चिंतक थे। तो इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, फिलॉसफी बड़ा महत्वपूर्ण है। आपको बताना पड़ेगा कि समाज में अभी क्या कमियां हैं और यह भी बताना पड़ेगा कि क्या होना चाहिए इस कमियों को ठीक करने के लिए। मैं एग्जाम्पल एक डॉक्टर का हमेशा देते आया हूं, यहां पर मैं एक और अप्रोच को यहां बता देता हूं। दूसरी तरफ आपको देखने को मिलेगा डिस्क्रिप्टिव अप्रोच, या जिसको हम लोग इंपीरिकल अप्रोच कहते हैं। इंपीरिकल अप्रोच, ध्यान से इसको समझिएगा, इंपीरिकल अप्रोच।
अनुभवात्मक दृष्टिकोण, अप्रोच। इंपीरिकल अप्रोच जो है फैक्ट पर जो है वो आधारित होता है, क्या फैक्ट है, क्या अभी घटना घट रही है उस पर आधारित होता है, क्या है इसकी बात करता है। ये डिस्क्रिप्शन की बात करता है, ये चीजों को डिस्क्राइब करता है, प्रिस्क्राइब नहीं करता है, डिस्क्राइब करता है। और ये क्या करता है, ये बात करता है व्हाट इज की, व्हाट इज की। और इसी को ज्यादा महत्व मिलने लगा जब बिहेवियरल रेवोल्यूशन आया। बिहेवियरल मतलब व्यवहारवादी क्रांति जब आई 1920 के दशक में राजनीतिक विज्ञान में, बिहेवियरल रेवोल्यूशन, व्यवहारवाद क्रांति, बिहेवियरल रेवोल्यूशन 1920 के दशक में आता है। और चार्ल्स मरियम को मदर ऑफ बिहेवियरल रेवोल्यूशन कहा जाता है। मैंने भी बताया था आपको कि डेविड ईस्टन भी उससे जुड़े हुए थे। ओके, इस चीज को आप ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे आप समझने की कोशिश कीजिए, आप पहले डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपसे पहले डॉक्टर पूछता है कि क्या प्रॉब्लम है, क्या है, तो आप बोलते हैं कि मेरे पैर में दर्द है, मेरे, मेरे सर में दर्द हो रहा है। आप अपने जो भी आप डिस्क्राइब करते हैं अपने प्रॉब्लम को, आप फैक्ट्स बताते हैं कि मेरे सर में दर्द है, मेरे पैर में दर्द है। तो आप सबसे पहले इंपीरिकल अप्रोच का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले आप अपने अनुभवों को साझा करते हैं एक चिकित्सक के साथ, एक डॉक्टर के साथ, और उसके बाद उन अनुभवों को साझा करने के बाद डॉक्टर बताता है कि अच्छा ये, ये प्रॉब्लम है, लेकिन ये प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए था, ये प्रॉब्लम ठीक नहीं है। और ये प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वो प्रिस्क्रिप्शन देता है, आपको प्रिस्क्रिप्शन लिख के देता है, कहता है क्या होना चाहिए। तो पैर में दर्द नहीं होना चाहिए, सर का दर्द खत्म हो जाना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, इस पर भी जोर देता है। अगर मान लीजिए डॉक्टर के पास आप गए और आपने इंपीरिकली फैक्ट बता दिया कि मेरे सर में दर्द है, पैर में दर्द है, उसने लिख दिया okay mister so and so को सर में दर्द है, पैर में दर्द है, भगा दिया आपको वहां से, तो मारेंगे कि नहीं कि भाई इलाज कराने हैं, क्या कर रहे हो, हम अपना प्रॉब्लम बताए तो सॉल्यूशन बताओगे ना, हमको भेज दे रहे हो ऐसे करके। और अगर मान लीजिए डॉक्टर ने आपसे कुछ पूछा ही नहीं आपको क्या हुआ है, वो अपने बोलने लगा ऐसे होना चाहिए, आपके शरीर में ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ऐसा हो जाना चाहिए, पहले नॉर्मेटिव अप्रोच को फॉलो करने लगा, फिर भी आप उसको पीटेंगे कि पहले पूछ तो ले मेरे को प्रॉब्लम क्या है भाई, उसके बाद बात उस उसके बाद तुम बताना कि आगे क्या होना चाहिए, वो बाद में हम लोग तय करेंगे, पूछो तो पहले प्रॉब्लम क्या है। तो इसका मतलब सबसे पहले राजनीतिक विज्ञान में हम लोग इंपीरिकल अप्रोच को महत्व देते हैं। इंपीरिकल अप्रोच ये बताता है समाज में क्या है, व्हाट इज, क्या है समाज की समस्या, समाज में किस किन दो समूहों के बीच में संघर्ष है या क्या समस्या है समाज में, फैक्ट बताता है, डिस्क्राइब करता है चीजों को, क्या इंपीरिकल अप्रोच। तो आप लोग कभी रिसर्च कीजिएगा अपने फ्यूचर में पीएचडी में, तो सबसे पहले इंपीरिकल अप्रोच का इस्तेमाल करना पड़ता है कि क्या है अभी।
है ना। तो क्या है, और उसके बाद फॉलो होता है नॉर्मेटिव अप्रोच, क्या होना चाहिए। अगर इंपीरिकल और नॉर्मेटिव अप्रोच में से दोनों में से किसी एक को अलग कर दिया जाए तो पॉलिटिकल थ्योरी जो है अधूरा हो जाएगा। इसीलिए पॉलिटिकल थ्योरी क्या होता है? Political theory is the sum total of empirical approach and normative approach. Political theory में दोनों चीजें होती हैं। पॉलिटिकल थ्योरी में फिलॉसफी भी होता है और साइंस भी होता है। फिलॉसफी मतलब नॉर्मेटिव अप्रोच वाला पार्ट और साइंस मतलब इंपीरिकल अप्रोच वाला पार्ट जो कि फैक्ट पर बेस्ड है। पॉलिटिकल थ्योरी जॉर्ज कैटलिन का बहुत फेमस स्टेटमेंट है, कहीं लिख लीजिएगा। जॉर्ज कैटलिन कह, कहते हैं कि political theory is the sum of political philosophy and political science. माने राजनीतिक सिद्धांत में आपको राजनीतिक दर्शन भी देखने को मिलेगा और राजनीतिक विज्ञान भी देखने को मिलेगा। तो राजनीतिक सिद्धांत से आप दर्शन और विज्ञान को अलग-अलग नहीं कर सकते। मुझे उम्मीद है यहाँ तक आप सबको समझ में आया होगा। ये दोनों एक साथ चलने चाहिए। हाँ बोलिए हर्षिता।
सर ये रिपीट कर दो एक बार फिर से, political theory sum of
sum of political science, माने पॉलिटिकल साइंस मतलब फैक्ट पर जो आधारित है, जो इंपीरिकल अप्रोच पर आधारित है, है ना? ठीक बात है।
किसने दी थी सर ये स्टेटमेंट?
ये जॉर्ज कैटलिन ने दिया है, George Catlin, C A T L I N, है ना। ये चीज सबको समझ में आ गया। अब यहाँ पर बिहेवियरल रेवोल्यूशन, व्यवहारवाद क्रांति वाले जब आए ना, तो उन्होंने कहा कि हम पॉलिटिकल साइंस को जय माता दी का नाम लेकर पूरी तरह से प्योर साइंस बनाएंगे। जिस तरह से फिजिक्स केमिस्ट्री वर्क करता है हम उस तरह से बनाएंगे इसको, पॉलिटिकल साइंस को। और पॉलिटिकल साइंस को पूरी तरह से साइंटिफिक बनाने के चक्कर में इन गधों ने क्या किया कि ये नॉर्मेटिव अप्रोच वाले पार्ट को इन्होंने हटा दिया और सिर्फ ये बात करने लगे इंपीरिकल अप्रोच की। बिहेवियरल रेवोल्यूशन जब आया तो बिहेवियरल रेवोल्यूशन बस सिर्फ फैक्ट पर फोकस करता है, सिर्फ डिस्क्राइब करता है चीजों को। अब जब ये सिर्फ और सिर्फ इंपीरिकल अप्रोच या सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल साइंस पर फोकस करने लगे, पॉलिटिकल फिलॉसफी वाला अंश खत्म हो गया, तो पॉलिटिकल फिलॉसफी का या पॉलिटिकल साइंस का as a discipline, as a subject कोई रेलेवेंस नहीं रहा, कोई उसका महत्व नहीं रहा। क्योंकि तुम बता रहे हो कि लड़ाई हो रहा है दो लोगों के बीच में, तो तुम मूकदर्शक बन के बैठे हो वहां पे, तुम देखने के लिए गए हो कि अच्छा ये ये प्रॉब्लम है, तुम लिख दिए। सॉल्यूशन कौन बताएगा? सॉल्यूशन कौन बताएगा? तुम ही को बताना पड़ेगा। और सॉल्यूशन बताने के लिए क्या चाहिए? नॉर्मेटिव अप्रोच चाहिए, फिलॉसफी चाहिए। पॉलिटिकल फिलॉसफी बताता है क्या होना चाहिए अगर ये हो रहा है तो।
तो फिलॉसफी तो खत्म हो गया, तुमने पूरे थ्योरी को खा गया। ये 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 जो लोग थे जैसे चार्ल्स मरियम हो गई या फिर डेविड ईस्टन हो गया, पूरे थ्योरी को ये लोग खा गए, क्योंकि पॉलिटिकल थ्योरी सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल साइंस से नहीं चल सकता और ना ही सिर्फ पॉलिटिकल फिलॉसफी से चलेगा। पहले आपको चीजों को डिस्क्राइब करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा क्या है अभी सिचुएशन, और बाद में फिर बताना पड़ेगा क्या होना चाहिए। तो ये बेवकूफ लोग बता रहे थे क्या है और ये वाला पार्ट बता ही नहीं रहे थे कि क्या होना चाहिए। तो पॉलिटिकल थ्योरी में से पॉलिटिकल फिलॉसफी गया था कट, और इसीलिए बच गया था पॉलिटिकल साइंस। इसीलिए बहुत सारे स्कॉलर बात करते हैं डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी की, कि पॉलिटिकल थ्योरी हो गया डिक्लाइन, उसका डिक्लाइन हो रहा है। हाँ बोलिए उदय।
सर ये बिहेवियरल रिवॉल्यूशन से कौन कौन जुड़े हुए हैं? चार्ल्स मरियम और डेविड ईस्टन आपने कहा।
डेविड ईस्टन है, हाँ, और भी और भी बहुत सारे चिंतक हैं, और भी बहुत सारे चिंतक हैं, रोबोट डाल भी है बिहेवियरल रिवोल्यूशन से। हाँ बोलिए,
Sir decline of political theory से ये कैसे जुड़े हैं?
डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से कौन कैसे जुड़ा है?
John Rawls.
John Rawls. तो अभी अभी तो ये हम बताने वाले हैं ना आपको, अभी हम बताए कहाँ हैं।
Okay, okay, okay.
तो ये चीज समझ में आया, पॉलिटिकल थ्योरी डिक्लाइन होने लगा। हाँ बोलिए नाजमीन।
सर पोस्ट बिहेवियरलिज्म क्या होता है? कल आपने डेविड ईस्टन का एक क्वेश्चन कराया था जिसमें पोस्ट बिहेवियर।
हाँ अभी अभी हम तुरंत बताने वाले हैं, बस उसी उसी में हम जाने वाले थे।
अच्छा ओके ओके।
तो ये चीज समझ में आया, लोगों ने सिर्फ फैक्ट पर फोकस करना शुरू कर दिया, उन्होंने वैल्यूज को, प्रिस्क्रिप्शन को, इस नॉर्मेटिव अप्रोच को खत्म कर दिया, खा गए। बाद में डेविड ईस्टन, जो कि खुद बिहेवियरल रेवोल्यूशन के एक बहुत बड़े चिंतक हैं, उनको खुद एहसास होता है कि भाई कर दी हमने गलती, अब पॉलिटिकल साइंस का कोई महत्व रहा नहीं। और लोग उस समय सोशियोलॉजी को ज्यादा महत्व दे रहे थे, लोग सोशियोलॉजी को ज्यादा महत्व दे रहे थे, पॉलिटिकल साइंस को कोई महत्व नहीं दे रहा था। पॉलिटिकल साइंटिस्ट लोग को नेता लोग भी नहीं बुलाता था, सोशियोलॉजिस्ट लोग को बुलाते थे कि बताइए कैसे चुनाव जीता जाए। तो डेविड ईस्टन ने कहा कि हमने ये जो काम किया है ना इंपीरिकल अप्रोच बनाने वाला, ये हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। इंपीरिकल अप्रोच सिर्फ नहीं होना चाहिए, हमें फैक्ट के साथ साथ वैल्यू पर भी ध्यान देना चाहिए, ये नॉर्मेटिव पार्ट को भी। तो डेविड ईस्टन बाद में कहते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी में दोनों चीजें होनी चाहिए, ये इंपीरिकल अप्रोच भी होना चाहिए और ये नॉर्मेटिव अप्रोच भी होना चाहिए। मतलब क्या है उसको डिस्क्राइब करें पहले और बाद में बताएं क्या होना चाहिए। और बाद में उन्होंने एक थ्योरी दिया पोस्ट बिहेवियरलिज्म।
उत्तर व्यवहारवाद की क्रांति हम इसे कह सकते हैं, या उत्तर व्यवहारवाद, पोस्ट बिहेवियरलिज्म। तो पोस्ट बिहेवियरलिज्म क्या है? तो गलती का पश्चाताप है, गलती का रिग्रेट है। गलती क्या हुई थी? तो सिर्फ इंपीरिकल अप्रोच, इंपीरिकल अप्रोच को महत्व दिया था इन्होंने, सिर्फ फैक्ट को महत्व दिया था। लेकिन अब डेविड ईस्टन क्या करें, ना ना फैक्ट के साथ साथ वैल्यूज को भी महत्व दो। किसको महत्व दो? नॉर्मेटिव अप्रोच को भी महत्व दो। ये तो बताओ ही कि क्या कमी है समाज में, ये भी बताओ कि कैसे दूर कर सकते हैं, क्योंकि तुम सिर्फ ये बताकर छोड़ दोगे कि क्या कमी है और ये नहीं बताओगे कैसे दूर कर सकते हैं उस कमी को, तो तुम्हारा सब्जेक्ट का कोई मतलब नहीं रह गया। सबको समझ में आ गया यहाँ तक पोस्ट बिहेवियरलिज्म क्या है? पोस्ट बिहेवियरलिज्म बहुत बात का बात है, नाजमीन पूछी तो पहले हम इसी को बता दिए। अब यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि बिहेवियरल रिवोल्यूशन आने से पॉलिटिकल थ्योरी का डिक्लाइन हो गया, मतलब कोई फिलॉसफी पर बेस्ड कोई पॉलिटिकल थ्योरी अपना दे ही नहीं रहा था, ओके, कोई नहीं दे रहा था। अब यहाँ से आपका CUET PG के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, एकदम रट जाइएगा आप, ओके। तो पॉल-, तो डिक-, तो डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से कौन-कौन चिंतक जुड़े हुए हैं? तो Alfred Cobban decline of political theory की बात करती है, इनका बुक का नाम है the decline of political theory. ये बताते हैं कि किस प्रकार से ये व्यवहारवादी क्रांति ने डिक्लाइन कर दिया पॉलिटिकल थ्योरी को। फिर रॉबर्ट डाल भी इससे जुड़े हुए हैं, पॉलिटिकल थ्योरी टुडे बुक लिखते हैं। तो बुक का नाम पूछना कम चांसेस है, ये यूजीसी नेट में ज़्यादा आता है, बट ये ज़रूर पूछ सकता है कि कौन-कौन से चिंतक जो हैं वो डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी की बात करते हैं। और डिक्लाइन क्यों हुआ पॉलिटिकल थ्योरी का? व्यवहारवादी क्रांति आने के कारण से, क्योंकि उसने सिर्फ इंपीरिकल अप्रोच को महत्व दिया, बाकी चीज़ों को छोड़ दिया, नॉर्मेटिव वाले अप्रोच को। पीटर लैसलेट इससे जुड़े हुए हैं। डेविड ईस्टन का ये बुक इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा, the decline of modern political theory. Decline के लिए यही व्यक्ति जिम्मेदार भी था और यही बता भी रहा है कि डिक्लाइन हो गया, और ये भी रिवाइव करने में भी मदद करता है। देख रहे हैं, देख रहे हैं विनोद कैसा आदमी है ये, सब यही करेगा, डिक्लाइन भी यही कराएगा, बताएगा भी यही कि अच्छा डिक्लाइन हो गया, और रिवाइव भी यही करेगा। Okay, David Easton post behavioralism की बात करते हैं डेविड ईस्टन। पीटर लैसलेट ये भी बात करते हैं डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी की, introduction to philosophy politics and society इनके बुक का नाम है। तो बस सरसरी निगाहों से देख लेना है इसको। हाँ बोलिए।
अ, सर ये सब बिहेवियरल रेवोल्यूशन से जुड़े हुए हैं।
नहीं, ये, ये सब बिहेवियरल रेवोल्यूशन से नहीं जुड़े हुए हैं। ये लोग बोलते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी का डिक्लाइन हो गया, तो ये लोग चिंतक जुड़े हुए हैं डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से, जो बात करते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी डिक्लाइन कर गया। क्यों डिक्लाइन कर गया? तो बिहेवियरल रेवोल्यूशन के कारण। ओके, ये तो डेविड ईस्टन का मैं एग्जांपल दे रहा था कि ये बिहेवियरल रेवोल्यूशन से भी जुड़ा है, तो मतलब ये पॉलिटिकल थ्योरी का डिक्लाइन का भी एक बहुत मेजर बादशाह है, डिक, मतलब डिक्लाइन में भी इसका रोल है। बाद में ये भी बताता है कि डिक्लाइन हो गया पॉलिटिकल थ्योरी का, बाद में सॉल्यूशन भी यही लेके आता है। तो डेविड ईस्टन खतरनाक टाइप के आदमी है, ध्यान में रखना है। पीटर लैसलेट अगले चिंतक, और दांते जर्मिनो। अब दांते जर्मिनो थोड़े ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक इन द सेंस कि कहते तो हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी का डिक्लाइन हो गया है, लेकिन ऑप्टिमिस्टिक इस सेंस में होते हैं कि इनको लगता है कि बाद में ये आशावादी होते हैं कि बाद में पॉलिटिकल थ्योरी फिर से क्या हो जाएगा, फिर से रिवाइव हो जाएगा, राइट। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। ऑप्टिमिस्टिक मतलब आशावादी, ओके, इतना समझ में आ गया। ये बात हम पहले ही बता दिए कि बिहेवियरलिज्म जो है वही मेन कारण था डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी का, क्योंकि वो पॉलिटिकल साइंस को प्योर साइंस बनाना चाहता था, इसीलिए पॉलिटिकल फिलॉसफी जो है वो खत्म हो गया, उसमें से डिक्लाइन कर गया पॉलिटिकल फिलॉसफी, और जो पॉलिटिकल साइंस का डिसिप्लिन है उसका रिलेवेंस जो है महत्व खत्म होने लगा। ओके, अब जॉन रॉल्स कैसे जुड़े हुए हैं इस डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से? तो जॉन रॉल्स ऐसे चिंतक हैं लियो स्ट्राउस के बाद, लियो स्ट्राउस भी रिवाइवल ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से जुड़े हुए हैं। मतलब इन्होंने नॉर्मेटिव अप्रोच को दिया है, मतलब फिलॉसफी वाले पार्ट को पॉलिटिकल थ्योरी में दिया है। तो सबसे पहले तो लियो स्ट्राउस ने दिया है, तो ये रिवाइवल ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से जुड़े हैं। और दूसरे नंबर पे जॉन रॉल्स जो हैं अपना इतना बेहतरीन आपका सिद्धांत देते हैं, जो कि फिलॉसफी का एक बहुत बेहतर सा आपका एक आप कह सकते हैं कि एक आ, एक मॉडल होता है, एक, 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 एक मतलब फिलॉसफी होता है बहुत बेहतरीन का जॉन रॉल्स का, इसीलिए he is related to the revival of political theory. तो अगर पूछा जाएगा कि जॉन रॉल्स ने रिवाइव करने में पॉलिटिकल थ्योरी को मदद किया था, तो एकदम शत प्रतिशत मदद किया था, हंड्रेड परसेंट उन्होंने हेल्प किया था पॉलिटिकल थ्योरी को रिवाइव करने में। तो ये वाला जो डिस्कशन था समझ में आ गया? हाँ बोलिए।
सर जो रिवाइवल में जॉन रॉल्स ने हेल्प की, तो आपने ये भी तो डेविड ईस्टन ने भी तो बाद में फिर हेल्प की थी या क्या करा था उसने?
हाँ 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 हाँ, मतलब इन्होंने कहा था कि वैल्यूज जो है वो भी ऐड करना चाहिए, इन्होंने कोई फिलॉसफी नहीं दिया था, कहा था कि होना चाहिए, पोस्ट बिहेवियरलिज्म का सिद्धांत दिया था।
तो बेसिकली इनका कंट्रीब्यूशन नहीं है रिवाइवल में, इनका कंट्रीब्यूशन नहीं है।
क्या क्या नहीं, रिवाइवल में कंट्रीब्यूशन नहीं है। इन, देखिए इन्होंने बस अपनी गलती मानी, कहा कि नहीं इसमें फिलॉसफी भी होना चाहिए पॉलिटिकल साइंस में, लेकिन कुछ फिलॉसफी दिया तो नहीं ना अपना, इसीलिए इनका कंट्रीब्यूशन नहीं है रिवाइवल में। रिवाइवल में लियो स्ट्राउस का कंट्रीब्यूशन है और जॉन रॉल्स का। हाँ पूछिए हर्षिता।
सर दांते जर्म सॉरी, हाँ दांते जर्मिनो का बता दो फिर से।
दांते जर्मिनो ऑप्टिमिस्ट थे, ये मानते थे कि पॉलिटिकल थ्योरी जो है उसका डिक्लाइन हो गया है, बट ये भी जानते थे कि फ्यूचर में पॉलिटिकल थ्योरी रिवाइव होगा, कोई आएंगे तुरम खान जॉन रॉल्स जैसा, मतलब इनको पता नहीं था, मैं वैसे एग्जांपल दे रहा हूँ कि कोई आएगा ऐसा जो कि रिवाइव कर जाएगा, है ना।
हाँ जैसे हाँ पूछिए उदित आपका क्वेश्चन।
सर सर मेनली हम सर मेनली हम डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी में ये जो बिहेवियरल रिवॉल्यूशन के लिए जिम्मेदार चार्ल्स मरियम, डेविड ईस्टन और रॉबर्ट डॉयल, यही है बस एक आधे थिंकर।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
बाकी ये सारे जो आपने बताए ये तो इन्होंने
डिक, हाँ इन, इन्होंने डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी की बात की है, डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी, ये बिहेवियरल रेवोल्यूशन से नहीं जुड़े हुए हैं। आपका आवाज नहीं आया बट मैं आपका क्वेश्चन समझ गया आप क्या पूछ रहे थे, इसलिए मैंने जवाब दे दिया। हाँ रोनाल्ड डॉर्किन को भी मान सकते हैं, लेकिन फिर से रोनाल्ड डॉर्किन जो है किसके इर्द गिर्द घूमेंगे? जॉन रॉल्स के इर्द गिर्द घूमेंगे। जॉन रॉल्स जो है ना केंद्र है, रोनाल्ड डॉर्किन भी इनको क्रिटिसाइज करते हुए अपना इक्वालिटी का सिद्धांत देंगे। ओके, ये मैंने बता ही दिया कि जिस प्रकार से क्लासिकल जो पॉलिटिकल फिलॉसफी है वो प्लेटो और एरिस्टोटल के आसपास इर्द गिर्द घूमती है, एरिस्टोटल और प्लेटो जो है केंद्र में है। आप जितना भी थिंकर का नाम ले लीजिए, हॉब्स को छोड़ दीजिएगा बस, आप जॉन लॉक का नाम ले लीजिए, आप, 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 आप से, आप सिसेरो का नाम लीजिए, सेंट ऑगस्टाइन का नाम ले लीजिए, आप मैकियावेली का नाम ले लीजिए, everybody was inspired either by Plato और Aristotle. Hobbes was the first who actually disregarded और discarded these two thinkers, Plato and Aristotle, right? मैंने ये आपको बताया भी था दोनों को, और पांच विलेंस के बारे में भी उन्होंने बताया था, एनार्किक विलेन के बारे में, जो प्लूटार्च थे, सेनेका थे, राइट, सिसेरो थे, और एरिस्टोटल और प्लेटो थे। तो बाकी सब चिंतक जितने भी हैं ना, मैंने जितनों को भी आपको बताया, बेंथम, ये सब, सब कोई कहीं ना कहीं सब या तो प्लेटो को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, मतलब या तो आप प्लेटो को, जैसे ये कहा जाता है ना कि आइदर यू एक्सेप्ट हिम, और आ, ऐसे कैसे बोला जाता है कि आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ऐसा करके कोई स्टेटमेंट बोला जाता है ना, क्या बोला जाता है, कमेंट में कोई लिखिए भाई। ऐसा बोला जाता है ना कि या तो तुम उसको पसंद करो या ना पसंद करो, either you may like him और you may not like him but you can not ignore him, ऐसा बोला जाता है ना। या तो आप, आप पसंद कर सकते हैं या नहीं पसंद कर सकते हैं, हाँ आइदर आप नफरत कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल सही है, आइदर यू आर प्लेटोनिक और नॉन प्लेटोनिक, ओके, ये, ये, ये वाला चीज बोलने का मतलब है, मतलब इर्द गिर्द जो है प्लेटो एरिस्टोटल के ही लोग घूम रहे हैं। इसी तरह कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल फिलोसफी की अगर बात करें तो लोग जॉन रॉल्स के इर्द गिर्द ही घूम रहे हैं। जितने भी आपको रेफरेंसेस देखने को मिलेंगे सब जॉन रॉल को कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, कोई बड़ाई कर रहा है, यहाँ तो मैंने सब क्रिटिसिज्म वाले को ही लिखा है। ये इंटाइटलमेंट थ्योरी ऑफ जस्टिस देते हैं, तो किसको क्रिटिसाइज करके, जॉन रॉल्स के थ्योरी जो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस है उसको क्रिटिसाइज करके, entitlement theory of justice, Robert Nozick.
अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन का बुक का नाम है आइडिया ऑफ जस्टिस। ये भी क्रिटिसाइज करने के लिए लिखा था। किसको क्रिटिसाइज करने के लिए? रॉल्स को। इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में बताएंगे आगे जाके। ओके, तो ये बोलते हैं, ये दो कॉन्सेप्ट देते हैं, नीति एंड न्याय। इसके बारे में हम बताएंगे कुछ देर में जाके, बस याद रखते जाइएगा जो जो हम बता रहे हैं। अमर्त्य सेन जो है कैपेबिलिटी अप्रोच भी देते हैं। ये जस्टिस से रिलेटेड नहीं है, ये इक्वालिटी से रिलेटेड है। यहाँ पे अमर्त्य सेन आ गए हैं तो इसीलिए हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं। इक्वालिटी का कौन सा अप्रोच देते हैं? कैपेबिलिटी अप्रोच। ये हम रोनाल्ड डॉर्किन एक बार थोड़ा सा पढ़ाएंगे तो उसमें बता देंगे या अभी ही बता देंगे कैपेबिलिटी अप्रोच। ओके, फिर Isaiah Berlin, negative positive liberty आप लोग जानते ही हैं आइजिया बर्लिन के बारे में। उसके बाद रोनाल्ड डॉर्किन, तो ये इक्वालिटी ऑफ what इनका बुक का नाम है कि किस चीज का इक्वालिटी होना चाहिए। ओके, इक्वालिटी ऑफ what, और ये किस चीज की बात करते हैं? इक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेस। ये सब हम समझाएंगे कुछ देर में, चिंता नहीं करना है। इक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेस अर्थात समानता, अर्थात संसाधनों की समानता होनी चाहिए। Will क्लिमिका मल्टीकल्चरलिज्म से रिलेटेड है। मल्टीकल्चरलिज्म, मल्टीकल्चरलिज्म को हम बोलेंगे बहुसंस्कृतिवाद, हिंदी में बहुसंस्कृतिवाद के चिंतक हैं, जो कि कहते हैं कि एक समाज में आपको बहुत सारे संस्कृति वाले लोग देखने को मिलेंगे। ओके, और इनका बुक का नाम है मल्टीकल्चरल सिटीजनशिप। मल्टीकल्चरल, ये सब बड़ा इंपॉर्टेंट है। मल्टीकल्चरल कहीं भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है CUET PG में, सिटीजनशिप। तो ये इनका बुक है। ये सब सबको समझ में आ गया यहाँ तक। बाकी जो जो हम चीज़ बताए हैं वो हम आगे फिर से इलाबोरेट करेंगे, समझाएंगे इन सब के बारे में, चिंता नहीं करना है उसके लिए। तो ये चीज़ हम लोगों का हो गया। आगे जॉन रॉल्स का जितना भी बुक है, जॉन रॉल्स के बुक को एकदम रट लेना है। सबसे पहले कि इनका आर्टिकल है जस्टिस एज फेयरनेस, ये कॉन्सेप्ट में मिलाने के लिए पूछता है। तो जस्टिस एंड फेयरनेस सबसे पहले लिखा गया था, उसको ध्यान में रखिएगा। थ्योरी ऑफ जस्टिस, इसका ईयर भी ध्यान में रखिएगा, ईयर भी बड़ा इंपॉर्टेंट है इसका, बहुत इंपॉर्टेंट है ईयर, 1971 में लिखा गया था। फिर पॉलिटिकल लिबरलिज्म, ये मेरे को याद है क्योंकि ये मेरे लिए खास टाइम है इस समय, तो इसीलिए 1993 मेरे को ध्यान में रहेगा ये वाला। अपना आप डेट ऑफ बर्थ ये सबसे करके याद कर सकते हैं, किसी का 1999 का है, किसी का 8 का होगा, ऐसा करके। लॉज ऑफ पीपल, तो बस खाली इसका डेट याद रखिएगा, बाकी सबका सीक्वेंस याद रखिएगा। ये चार बुक है, political liberalism, the laws of people. अब इस, इस बुक में किस चीज के बारे में लिखा है, क्या लिखा हुआ है, हम सब बता रहे हैं धीरे धीरे करके, एक एक करके। ओके, तो सबसे पहले तो थ्योरी ऑफ जस्टिस की बात करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, समझिए बात को, जैसा कि अभी ईशान बोल रहे थे कि जॉन रॉक को हम लोग क्या बोलते हैं, रॉल्स को, जॉन रॉल्स को हम लोग बोलते हैं लिबरल इगैलिटेरियनिज्म।
जो इगैलिटेरियनिज्म है उसको बोलते हैं समतावाद, इसको बोलेंगे हम लोग लिबरल समतावाद। लिबरल का आ, आप उसको कैसे बोलेंगे, जो भी होता है, ओके, लिबरल समतावाद आप इसको बोल सकते हैं, लिबरल इगैलिटेरियन। तो लिबरल लग गया मतलब ये किसको महत्व दे रहे हैं, लिबर्टी को महत्व दे रहे हैं, लिबर्टी, स्वतंत्रता को, ओके। और इगैलिटेरियन जो लोग होते हैं ना, वो समानता को महत्व देते हैं और साथ ही साथ डिग्निटी को महत्व देते हैं, मानव के गौरव को महत्व देते हैं। तो इगैलिटेरियन कौन लोग होते हैं, इगैलिटेरियन के बारे में हम थोड़ा बता देते हैं। इगैलिटेरियन, इगैलिटेरियनिज्म, समतावाद, समतावाद, इगैलिटेरियनिज्म, समतावाद से ही आपका दो कॉन्सेप्ट निकल कर आता है, जिसको हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, या जिसको हम अमेरिका में जानते हैं पॉजिटिव एफर्मेशन के नाम से, पॉजिटिव एफर्मेशन के नाम से, और इंडिया में इसी को हम लोग रिजर्वेशन या आरक्षण के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए, जो समतावाद है ना, ये समानता पर जोर नहीं देता है, ये गलती मत कीजिएगा। समतावाद समानता की बात नहीं करता है, समतावाद बात करता है समता की, इक्विटी की। इक्विटी और इक्वालिटी में फर्क होता है, इक्विटी और इक्वालिटी में फर्क होता है। जैसे एक आपका एग्जाम्पल था बास्केटबॉल प्लेयर का, एग्जाम्पल के तौर पर आप ऐसे समझिए, मेरा ड्राइंग बड़ा खराब है इसीलिए उसको ध्यान मत दीजिएगा, कॉन्सेप्ट जो बता रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा, ओके। मान लीजिए कि ये दीवार है, इधर स्टेडियम है, स्टेडियम में फुटबॉल मैच चल रहा है, ओके, सॉकर का मैच चल रहा है स्टेडियम में। अब यहाँ पर एक बंदा है नाटा, मतलब वो थोड़ा नाटा है, उसका हाइट यहीं तक आ पा रहा है, ओके, तो बेचारा फुटबॉल का मैच ही नहीं देख पा रहा है, ठीक है। अब ये उसके बाद वाला जो बंदा है वो थोड़ा सा जो है ना, थोड़ा सा इससे लंबा है, पर दिख तो इसको भी नहीं रहा है फुटबॉल का मैच। और एक वो जो बंदा है ना, वो इतना लंबा है ग्रेट खली जैसा कि उसको तो एकदम आराम से फुटबॉल का मैच दिख रहा है। ये चीज समझ में आया? अब बात हो कि सबको कैसे हम लोग समान करें, समानता, तो अब सबको समानता देना है ना, तो हम क्या करेंगे कि इसको तो एक टूल दे देंगे। टूल आप लोग समझते हैं ना, टूल पे हम लोग खड़ा होते हैं, घर वर में हम लोग झारखंड बिहार में बोलते हैं। तो ई बेचारे को है ना इतना लंबा टूल दे देंगे, इतना लंबा टूल दे देंगे, इत, इसको इतना लंबा टूल दे दिया ऐसा करके, अब ये इस पे खड़ा होके मैच देखेगा, ठीक है। तो अब हम इतना लंबा टूल इसको दे रहे हैं कि तुम खड़ा होकर इसके ऊपर मैच देखो, तो सबको इतना ही लंबा टूल नहीं दे रहे हैं, सबको जितना जरूरत है उसके हिसाब से। इसको थोड़ा सा छोटा सा टूल दे दिए, बोले कि देखो बेटा तुम, तुम्हारा काम इतने से ही चल जाएगा। और ये बोलेगा हमको भी टूल दीजिए, तो इसको नहीं देंगे, बोलेंगे ना तुम तो अपने इतना लंबा हो कि तुम मैच देख रहा है, तुमको टूल नहीं मिलेगा। तो ये इक्विटी का कॉन्सेप्ट होता है। इक्वालिटी का मतलब कि जितना भी रिसोर्सेस है उसको बराबर बराबर बांटना, और इक्विटी का मतलब जितना भी रिसोर्सेस है उसको इस तरह से बांटना कि जो लोग एकदम वर्स्ट ऑफ हैं, वर्स्ट ऑफ को हिंदी में क्या बोलेंगे जी? वर्स्ट ऑफ माने जो एकदम दयनीय स्थिति में है उनका फायदा हो, उसको इक्विटी बोला जाता है। और जॉन रॉल्स का सिद्धांत भी इक्विटी पर आधारित है। किस चीज पर आधारित है? इगैलिटेरियनिज्म पर। हाँ बोलिए नाजमीन।
सर इक्विटी का मतलब ये नहीं हुआ कि जिसको जितनी जरूरत है हम उसको उसको रिसोर्स उतना ही दे रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल वही मतलब हुआ।
यही यही मतलब है ना?
हम्म हम्म बिल्कुल, सबको बराबर बराबर नहीं देके जिसको जितना जरूरत है, जिससे ये लोग समान हो जाए, जिसमें इन अब अब देखिए, अब इनमें समानता आ गई।
ठीक है सर, ठीक।
अब ये भी मैच देख पा रहा है, ये भी मैच देख पा रहा है, और ये तो मैच देख ही पा रहा था। तो हमने इन लोगों में समानता ला दिया। ऐसा हमने चीजों का वितरण किया, हमने अपने संसाधनों का वितरण किया कि लोगों के बीच में समानता आ गया है ना, तो उसको इक्विटी कहा जाता है।
सर अच्छा ये थॉट थोड़ा मार्क्स की तरह भी नहीं लग रहा कि जिसको जितनी जरूरत है उसको उतनी दो, एबिलिटी के हिसाब से नहीं करना, थोड़ा वैसे।
हम्म हाँ तो इगैलिटेरियन, लेकिन ये लिबरलिज्म को भी तो सपोर्ट करते हैं। बिल्कुल इगैलिटेरियन थोड़ा सा सोशलिज्म की तरफ झुका हुआ है, बिल्कुल कह सकती हैं आप।
ओके।
ठीक है ना, तो ये चीज यहाँ पे हम लोगों को ध्यान देना था। तो इसका मतलब होता है इक्विटी, और इसी को हम लोग पॉजिटिव रिजर्वेशन कहते हैं, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन। अब हम इन लोगों में भेदभाव कर रहे हैं, लेकिन ये भेदभाव ऐसा हो रहा है जिससे जो बेचारा दयनीय स्थिति में था ना, उसका फायदा हो रहा है। तो इसी को पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कह देते हैं, इसी को हम लोग पॉजिटिव एफर्मेशन अमेरिका में कह देते हैं। वहां भी अमेरिका में भी आरक्षण है, जो ब्लैक लोग हैं, जो पहले दबाए कुचले हुए लोग थे, जिनसे पहले स्लेवरी कराया जाता था, उनके साथ ऐसा किया जाता है। ओके, और हमारे यहाँ भी रिजर्वेशन है, है ना। तो मान लीजिए कि ये एस टी एस सी लोग हो गए, इन लोगों का बहुत खराब स्थिति था, ये बेचारे ओबीसी हो गए इनसे थोड़ा, और ये अनरिजर्व कैटेगरी हो गए, यहाँ ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों को मान सकते हैं आप। तो इस तरह से इसको आप समझ सकते हैं। ओके, तो इन लोगों को कुछ नहीं मिलता है, इन लोगों को थोड़ा मिलता है, इन लोगों को थोड़ा और ज़्यादा मिलता है, ताकि सब स्टेडियम में मैच देख पाए। ओके, तो ये चीज़ यहाँ से समझना था, सबको समझ में आ गया इगैलिटेरियनिज्म का क्या मतलब होता है, समतावाद का क्या मतलब होता है। तो यही मतलब होता है समतावाद का। तो रॉल्स जो थे ना, वो इगैलिटेरियन है पर लिबरल भी है साथ साथ, मतलब उदारवाद को भी उतना ही महत्व देते हैं जितना ये समानता और डिग्निटी को महत्व देते हैं, इसीलिए बड़ा स्पेशल टाइप के ये इंसान है। ओके, ये सब मैंने आपको पहले बता दिया है, जो आगे वाला लाइन लिखा हुआ है, आगे वाला लाइन यही लिखा हुआ है कि जॉन रॉल्स जो है अपना थ्योरी ऑफ जस्टिस उस समय में देना चाहते थे जब अमेरिका में सोशल अनरेस्ट था, मतलब वहाँ जो सामाजिक संघर्ष चल रहा था, वही ब्लैक राइट मूवमेंट चल रहा था, हमने बताया ही। और उस समय नए प्रिंसिपल की जरूरत थी, नए सिद्धांतों की जरूरत थी जो कि अमेरिकन सोसाइटी में जस्टिस को जो है प्रमोट कर सके, न्याय को जो है वो प्रमोट कर सके। तो ये चीज़ है। और वो नया प्रिंसिपल कैसा होना चाहिए था?
तो वो नया प्रिंसिपल ऐसा होना चाहिए था जिस पर सभी लोगों का कंसेंसस हो, जिस पर सब लोग हामी भरें, है ना। अगर सौ लोग से पूछें तो सौ लोग बोलें कि ठीक, हमने जो प्रिंसिपल जस्टिस का निकाला है वो एकदम ठीक है, कोई भी उससे जो है वो अलग नहीं है, मतलब सब कोई उसको माने, राइट, उसको न्यू प्रिंसिपल कहा जाता है। ये चीज समझ में आया। और जॉन लॉक जो है प्लेटो के तरह ही यूनिवर्सलिस्ट और रैशनलिस्ट हैं। मतलब जॉन लॉक कह रहे हैं कि जो हम थ्योरी दे रहे हैं ना जस्टिस का, वो पूरे दुनिया के किसी भी समाज पर लागू किया जा सकता है। ये चीज जॉन लॉक को इसीलिए यूनिवर्सलिस्ट और रैशनलिस्ट भी कहा जाता है। जैसे प्लेटो भी मानते थे कि मेरा जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है इसको कहीं भी दुनिया में आप लगाओ आइडियल स्टेट बना देगा एकदम आराम से, तो उसी तरह से ये भी यूनिवर-, यूनिवर्सलिस्ट और रैशनलिस्ट हैं। ओके, ये चीज समझना है हम लोगों को। और यहाँ पे क्या समझना है ये सब तो हम आप लोगों को बता ही दिए कि जॉन लॉक जो है वो लिबरलिज्म का प्रिंसिपल फॉलो करते हैं, बहुत ज्यादा रैशनल व्यक्ति हैं। ओके, हाँ पूछिए।
सर ये यूनिवर्सलिस्ट वाले एक बार फिर से बताना क्या बताया आप।
यूनिवर्सलिस्ट मतलब कि अगर इसको अमेरिका के समाज में, उनके जस्टिस को अमेरिका के समाज में नहीं किसी भी समाज में अगर लागू करें तो उसको आराम से आप वहां पे न्याय कर सकती हैं किसी भी समाज में, तो ये पूरे समाज के लिए एकदम इक्वली लागू होगा, ऐसा बोलने का मतलब यूनिवर्सलिस्ट का मतलब। अभी हम जस्टिस बताए नहीं है कि उनका जस्टिस है क्या, अभी हम बताने वाले हैं। अभी हम होता है ना बीटिंग अराउंड द बुशेस, तो हम अभी वो काम कर रहे हैं, अभी इधर उधर हम बता रहे हैं चीजों को, अभी हम उनका थ्योरी शुरू नहीं किए हैं। आप पूछिए उदित।
सर आपने पिछली स्लाइड में वो बोला है ना, लिखा हुआ है ना जहाँ पे कि रोल्स एक लिबरल इगैलिटेरियन है, तो वहाँ पे आपने इक्वालिटी और डिग्निटी दिया है, तो इक्वालिटी थोड़ी बोलेंगे हम, इक्विटी बोलेंगे ना वहां पर फिर।
तो हाँ, इक्विटी बोलेंगे तो इक्विटी को बहुत कोई को मतलब नहीं समझ में आता, इसीलिए हम सिंपल में लिख दिए हैं। इक-, आपको इक्विटी ही समझना है,
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है।
ठीक है ना। तो ये चीज हुआ इसका। तो ये चीज समझ में आ गया, न्यू प्रिंसिपल कैसा होगा जिसपे सब कोई उसकी बात मानेंगे। ओके, अब आगे हम लोगों को इनका समझना है, जॉन रॉल्स का थ्योरी समझना है। तो देखिए जॉन रॉल्स जो है ना, इनको बोला जाता है कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट को रिवाइव कर रहे हैं। ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर रहे हैं, रिवाइव कर रहे हैं। कैसे सोशल कॉन्ट्रैक्ट कराते हैं लोगों के बीच में, किससे किससे इंस्पायर्ड है सबसे पहले, तो लॉक से इंस्पायर्ड है, रूसो से इंस्पायर्ड है इनका जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, और इमैनुअल कांत से इंस्पायर्ड है। हॉब्स से इंस्पायर्ड नहीं है, क्योंकि जॉन रॉल्स मानते थे कि लोग हॉब्सियन नहीं होते हैं, लोग दूसरों के बारे में भी सोचते हैं। ऐसा नहीं कि लोग बस एक दूसरे से लड़ते मरते कटते रहते हैं, उनके अंदर इंसानियत है। तो इसीलिए वो हॉब्सियन सोशल कॉन्ट्रैक्ट को रिजेक्ट कर देते हैं। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तीन लोगों को जो है रॉल्स जो है वो महत्व देते हैं। अब समझिए कहते क्या हैं, हम सोसाइटी में जस्टिस के प्रिंसिपल को हम निकालेंगे कैसे, कैसे हम लोग जस्टिस के प्रिंसिपल को निकालेंगे? तो सबसे पहले हम लोगों को लोगों को ओरिजिनल पोजीशन पर लेके आना पड़ेगा। मान लीजिए समाज में सौ लोग हैं, एक समाज में जहां हमें जस्टिस का प्रिंसिपल को जो है प्रतिपादित करना है, प्रोपाउंड करना है, तो ये समाज है। समाज कैसा है भाई? तो इस समाज में सौ लोग हैं, तो इन सौ लोगों को सबसे पहले ओरिजिनल पोजीशन में लेके आना पड़ेगा। अब ये ओरिजिनल पोजीशन क्या है? तो ओरिजिनल पोजीशन ऐसा पोजीशन है ना जिसमें लोगों को अपने स्टेटस को के बारे में ना पता हो कि अभी वो क्या है, अभी वो गरीब है, अमीर है, ओके, या अभी वो ऊंचा कास्ट से बिलोंग करते हैं कि नीचा कास्ट से बिलोंग करते हैं, कि उनका पैर टूटा हुआ है कि वो स्वस्थ हैं पूरी तरह से, उनको कुछ ना पता हो। ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। अब आप मत पूछिएगा कि अभी अब ओरिजिनल पोजीशन में कैसे किसी को लेके जाया सकता है। तो फिलॉसफी, इसीलिए इनको रिवाइवल ऑफ फिलॉसफी कहा जाता है इनके थिंकिंग को। तो अगर लोग ओरिजिनल पोजीशन पर हैं, ओरिजिनल पोजीशन में हैं, तो लोग कभी भी यूटिलिटेरियन नहीं होंगे, लोग कभी भी यूटिलिटेरियन नहीं होंगे, लोग greatest happiness of greatest number का बात नहीं करेंगे, यूटिलिटेरियनिज्म को तो फॉलो नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि उनको हमेशा डर मतलब बना होगा। अगर हम बोलेंगे कि एक गरीब को मारकर बाकी निन्यानवे लोगों का कल्याण करो, तो इन लोगों को तो पता ही नहीं है कि हम गरीब है कि अमीर है, मेरा पैर हाथ सही है कि क्या मेरे साथ दिक्कत है। सबके मन में डर होगा कि अगर मान लो ओरिजिनल पोजीशन से बाहर निकले और पता चला कि हम ही वो गरीब हैं पहला आदमी, तो हम ही को मार देगा। तो सबके दिमाग में ये डर बना हुआ है, किसी को अपने बारे में पता नहीं है कि हम हैं क्या। और ओरिजिनल पोजीशन में जब लोग आते हैं ना, तो इसी को वेल ऑफ इग्नोरेंस कहा जाता है। इसको क्या बोला जाता है? वेल ऑफ इग्नोरेंस। मतलब ये अज्ञानता में है, इनको अपने बारे में कुछ पता नहीं है, इनके ऊपर अज्ञानता की पट्टी लगी हुई है। और जब लोगों के ऊपर अज्ञानता की पट्टी लग जाएगी, इसका मतलब जब लोगों को अपने स्टेटस को, अपने यथास्थिति के बारे में पता नहीं होगा कि लोग अमीर हैं कि गरीब हैं, कि लोगों का किडनी ठीक है कि लोगों का किडनी खराब है, एक किडनी ठीक है कि दोनों ठीक है, पैर हाथ सही सलामत है कि नहीं, कौन जात से कौन रेस से बिलोंग करते हैं, तो बड़ा दिक्कत है। यहाँ कोई ऐसा प्रिंसिपल नहीं लेके आएगा यूटिलिटेरियन के चलते कि जिसका एक किडनी खराब है, ऐसा कीजिए कि उसका एक और किडनी निकाल लीजिए और बाकी उस किडनी से दस लोगों को ठीक कर दीजिए। ये ऐसा नहीं लोग बोलेंगे, क्योंकि वेल ऑफ इग्नोरेंस पे जब अज्ञानता की पट्टी बंधी हुई है तो ये लोग ओरिजिनल पोजीशन में है। ये लोग डरेंगे कि अबे मान लो मेरा ही किडनी खराब निकला, जब ये अज्ञानता का पट्टी हटा पता चला मेरा ही किडनी खराब, तो हम ही जाएंगे सबसे पहले। तो लोग ऐसा प्रिंसिपल निकालेंगे ना जिस पर लोग आपस में जो है कंसेंसस बना पाए। ये ये चीज समझ में आया? ये चीज बड़ा इंपॉर्टेंट है जो हम अभी समझाए। यहाँ कोई गलती बात नहीं बोलेगा क्योंकि उसको पता है कि मेरे माने ऊपर भी लग सकता है। अंबानी को भी नहीं पता है कि अंबानी है कि रिक्शा वाला, तो वो अपने आप को एक बार के लिए जरूर सोचेगा कि मान लो अगर हम ओरिजिनल पोजीशन से बाहर आए, हम रिक्शा वाला निकले हम ही तो, तो वो रिक्शा वाला के बारे में भी सोचेगा क्योंकि वो हम भी हो सकते हैं। तो ये चीज समझ में आ रहा है सबको? तो ये होता है ओरिजिनल पोजीशन और वेल ऑफ इग्नोरेंस। ये चीज समझ में आया कि नहीं समझ में? अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज पूछिए, बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। हाँ
सर पहली बात तो ये ओरिजिनल पोजीशन जो ये बात कर रहे हैं बहुत मतलब ये तो प्रैक्टिकल ही नहीं है मतलब बिल्कुल ही
नहीं मतलब प्रैक्टिकल नहीं है वो तो अलग बात है, आपको समझ में आया कि नहीं?
आप ये बोल रहे हो कि फिलोसफी पॉलिटिकल फिलोसफी की मेन बात कर रहे हैं कि चलो इन्होंने फिलोसफी दे दी पर जब हम फिलोसफी भी देते हैं तो भी उसमें वैल्यूज को देख के देते हैं इसमें क्या वैल्यूज है मतलब ये तो एक
हम्म हम्म जस्टिस, जस्टिस के मैक्सिम को हम निकाल रहे हैं ना, न्याय, न्याय तो मूल्य है समाज का।
अच्छा अच्छा सर ठीक।
तो वैसे तो जॉन लॉक का भी इरेशनल है, जॉन लॉक भी इरेशनल है, हॉब्स भी इरेशनल है। जॉन लॉक देखने गए थे कि आदमी एक दूसरे को मारता था कि नहीं मारता था पहले, या, या हॉब्स देखने थोड़ी गए थे, या जॉन लॉक थोड़ी देखने गए थे कि आदमी मिलके आपस में रहता था, नेचुरल राइट था उस समय, वो भी तो नहीं देखने गए थे, वो भी तो फिलोसफी ही उनका है कि नहीं? तो इनका भी फिलोसफी है। ये ये चीज समझ में आया ना कि ओरिजिनल पोजीशन क्या होगा, जिसमें हम लोगों को अपने बारे में ना पता हो कि हम लोग का क्या पोजीशन है सोसाइटी में। और जब हम लोगों को ऐसा होगा, हम लोग अगर ओरिजिनल पोजीशन पे होंगे, इसका मतलब हम लोग वेल ऑफ इग्नोरेंस में हैं। ओके, बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। हाँ ईशान पूछिए।
सर ओरिजिनल पोजीशन को स्टेट ऑफ नेचर मान सकते हैं ना जॉन रॉल्स का?
हाँ बिल्कुल मान सकते हैं, ओरिजिनल पोजीशन जॉन रॉल्स का स्टेट ऑफ नेचर ही है, बिल्कुल सही बात है, एकदम सही बात। हाँ पूछिए उदित।
सर एक बार नहीं दोबारा से बता दीजिए कि ओरिजिनल पोजीशन यूटिलिटेरियनिज्म को कैसे अवॉइड करता है।
अब मान लीजिए हम और आप बैठ के हम लोग निकाल रहे हैं, ओके, आ, जस्टिस का कुछ सिद्धांत निकाल रहे हैं, ओके, हम और आप हैं, हम और आप बस समाज में हैं, राइट। अब यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि गरीब लोगों को जीने का कोई माने अधिकार नहीं है, वो लोग जो है वो लोग बस ऐसी धरती पे बोझ है, ठीक है ना।
हम्म।
और आपको भी नहीं पता कि आप गरीब हैं, मुझे भी नहीं पता कि मैं गरीब हूँ कौन अमीर है, क्योंकि ओरिजिनल पोजीशन में हमें अपना स्टेटस को पता नहीं होता। तो क्या आप इस प्रिंसिपल को मानेंगे कि ये गरीब को मार कर बाकी सब अमीर लोग रहें साथ में? हो सकता है कि जो बोले ऐसा वही गरीब निकले बाद में। समझ समझ रहे हैं? ओरिजिनल पोजीशन से जब बाहर आएगा ये लोग तो वेल ऑफ इग्नोरेंस जब इन लोगों का पट्टी हटेगा इनके आंख से, तो ये बात समझ में आया?
Okay okay.
मतलब सच मतलब सच में समझ में आया कि ऐसी ओके बोल रहे हैं? पूछ सकते हैं फिर से।
नहीं नहीं, मतलब मतलब कहने का आपका ये मतलब है, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ दोबारा से कि जैसे यूटिलिटेरियनिज्म का जो कंसेप्ट है वो greatest happiness of greatest number पर है, यानी जिस चीज से लोगों को खुशी मिलेगी उस चीज को लोग करेंगे, ठीक है, उससे चाहे अ, एक डिप्राइव्ड सोसाइटी जो है वो डिप्राइव्ड रह जाए, तो अगर और लोग, हाँ, एक व्यक्ति डिप्राइव्ड रह जाए।
हम्म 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 हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, एक व्यक्ति डिप्राइव्ड रह जाए, मे बी।
ओरिजिनल पोजीशन में जब लोगों को पता ही नहीं होगा कि हमारी पोजीशन क्या है, तो जब उनको यही नहीं पता कि हमारी पोजीशन क्या है, हम सोसाइटी में लाए कहाँ पर करते हैं, हम अमीर है, अब एग्जाम्पल ले लें कि हम अमीर हैं कि हम गरीब हैं, तो अगर कोई एक ऐसा लॉ बन भी जाएगा कि हम गरीब लोगों को जीने नहीं देंगे सोसाइटी में, सिर्फ अमीर लोग रहेंगे, तो अ, फिर ओरिजिनल पोजीशन जब वेल ऑफ इग्नोरेंस हटेगा तो फिर उसके बाद यूटिलिटेरियनिज्म को कोई भी अप्लाई नहीं करना चाहेगा सोसाइटी में।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ। हाँ, क्योंकि जो बोला होगा ऐसा मे बी वही गरीब निकल जाए, जो एक कानून दिया होगा पता चला वही गरीब हो गया, वेल ऑफ इग्नोरेंस हटने के बाद वही वही गरीब हो समाज का।
ये हाँ। हाँ।
तो रिस्क रिस्क कोई क्यों लेगा, है ना?
ठीक है सर, ठीक।
तो वही रिस्क टेकिंग वाला बात है यहाँ पे। हाँ Harshita पूछिए, welcome.
Okay sir, thank you.
Sir veil of ignorance का क्या मतलब है?
वेल ऑफ इग्नोरेंस मतलब अज्ञानता की पट्टी बंधी हुई है आपके आंख पे, आपको नहीं पता कि आप कहाँ पे लाई करते हैं सोसाइटी में। और कोई जब वेल ऑफ इग्नोरेंस में होगा तो वो ओरिजिनल पोजीशन पे होगा। वेल ऑफ इग्नोरेंस का मतलब आपको ये नहीं पता आप, आप इस आ, इस समाज में अमीर हैं, गरीब हैं, आप हैंडीकैप्ड हैं या आप फिजिकली एबल हैं, ये सब कुछ नहीं पता आपको। आप कहाँ से बिलोंग करते हैं सोसाइटी में, हायर कास्ट से बिलोंग करते हैं, लोअर कास्ट से बिलोंग करते हैं, तो इसी को वेल ऑफ इग्नोरेंस कहते हैं। और जब हम लोग वेल ऑफ इग्नोरेंस में होते हैं तब उसी को ओरिजिनल पोजीशन कहा जाता है। हाँ पूछिए आरती।
सर जो ओरिजिनल पोजीशन है वो स्टेट ऑफ नेचर कैसे हुआ लाइक?
स्टेट ऑफ नेचर कैसे हुआ? आज देखिए, जैसे स्टेट ऑफ नेचर में ना कोई कानून नहीं थे उस समय में, उस समय लोग कानून बनाया करते थे आगे आकर, है ना। तो यहाँ भी हम लोग ओरिजिनल पोजीशन में स्टेट ऑफ नेचर है, मतलब कोई अथॉरिटी नहीं है, कोई कानून नहीं है हमारे पास, हम लोग यहीं से कानून बनाना शुरू कर रहे हैं, आगे अथॉरिटी बनाएंगे। तो इसीलिए ओरिजिनल पोजीशन को state of nature of John Rawls कहा जाता है। ये ये एक्चुअली जो है ना, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में, जो है पॉइंट आउट किया गया है क्लास में। तो ओरिजिनल पोजीशन जो है ना, ये जॉन रॉल्स का स्टेट ऑफ नेचर है। ओके, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। तो पूछेगा ऐसे स्टेटमेंट की original position is nothing but the state of nature for the John Rawls, तो बिल्कुल सही बात है, ऐसा ही है। अब तक सबको समझ में आ गया?
अब ओरिजिनल पोजीशन में तीन प्रिंसिपल लोग निकालेंगे, तीन प्रिंसिपल। ये ओरिजिनल पोजीशन का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। वेल ऑफ इग्नोरेंस में लोग चले गए, लोगों को अपने बारे में कुछ नहीं पता, जब कुछ नहीं पता तो लोग चले गए ओरिजिनल पोजीशन में। ओरिजिनल पोजीशन में सब ऐसा कॉन्सेप्ट निकालेंगे जिस पर सब राजी भरें, जिसमें सब हामी भरें, सबका कॉन्सेंसस हो, सबका उसमें मर्जी हो, राइट। क्योंकि कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगा, कोई कोई यूटिलिटेरियन लॉ नहीं बनाना चाहेगा, क्योंकि बाद में नहीं पता कि वो किस पोजीशन पे है, मे बी उसी का जो है काम तमाम हो जाए, राइट। तो जब लोग वेल ऑफ इग्नोरेंस में होंगे तो तीन प्रिंसिपल निकालेंगे। सबसे पहला लिबर्टी प्रिंसिपल, ये इस बात पर सबको राजी होगा, पहला प्रिंसिपल ये इस बात पर सब राजी होगा कि सबको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। सौ के सौ लोग थे ओरिजिनल पोजीशन में, तो कोई बोलेगा सबको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, तो सौ में कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं होगा ना कि जो नहीं बोलेगा कि नहीं नहीं स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। वो ऐसा नहीं बोल सकता नहीं ब्लैक को स्वतंत्रता नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि उसको खुद नहीं पता, पता चलेगा बाद में कि वो खुद ब्लैक निकल गया, तो कोई रिस्क नहीं लेगा। तो लिबर्टी प्रिंसिपल सबसे पहला ओरिजिनल पोजीशन में जो सबसे पहला कानून बन के आएगा, प्रिंसिपल बन के आएगा, वो होगा लिबर्टी प्रिंसिपल, कि सबको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। और ये तीनों एकदम रट जाना है अच्छे से, okay, so done, no doubt, understood. उसके बाद दूसरा, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। तो सब बोलेंगे हाँ हाँ इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, कोई रिस्क नहीं लेगा। तो दूसरा प्रिंसिपल तो हो जाएगा सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए चीजों को करने की। तो सब बोलेंगे ओके ओके सबको दे दो भाई, पता नहीं हम कहाँ पे लाई करते हैं सोसाइटी में, मे भी हम अगर इसके खिलाफ बोलें तो मेरे साथ ही कुछ गड़बड़ हो जाए ओरिजिनल पोजीशन से बाहर आने के बाद, ओके। और लास्ट में है डिफरेंस प्रिंसिपल। डिफरेंस प्रिंसिपल ये कहता है कि जो लोग गरीब हैं, गरीब हैं ऐसे हिंदी में समझिए, गरीब लोगों की सहायता होनी चाहिए, सहायता होनी चाहिए। तो यहाँ तो सौ में से किसी को नहीं पता कि कौन अमीर कौन गरीब। तो अगर किसी को कंफर्म पता रहता कि मैं अमीर ही हूं समाज में, तो वो बोलता कि ना ये प्रिंसिपल हटाओ, बट वो क्यों रिस्क ले, मैं भी वही गरीब निकल जाए। तो गरीब लोगों की सहायता होनी चाहिए। मतलब जॉन रॉल्स ऐसे अपने लैंग्वेज में लिखते हैं कि जो वर्स्ट ऑफ सोसाइटी है, वर्स्ट ऑफ इन सोसाइटी है ना, उनकी सहायता होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि रिसोर्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होना चाहिए कि गरीब तबके के लोगों को ज्यादा सहायता मिले, गरीब तबके के लोगों को ज्यादा जो है संसाधन मिले। और इसी को क्या बोला जाता है? डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। इसको क्या बोला जाता है?
डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। तो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस कौन से सिद्धांत पर आधारित है, कौन से प्रिंसिपल पर? तो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस डिफरेंस प्रिंसिपल पर आधारित है। Distributive justice is based on difference principle. Very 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 important point, ये एकदम एग्जाम में आने का चांस है। क्यों डिफरेंस प्रिंसिपल पर डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस आधारित है? क्योंकि हम लोग कैसे डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं गुड्स का, सर्विसेज का, रिसोर्सेज का, तो उन लोगों को ज्यादा देने की कोशिश कर रहे हैं, उन लोगों के हक में, उन लोगों के फेवर में कर रहे हैं जो कि सोसाइटी में वर्स्ट ऑफ हैं, जो कि समाज में क्या है, गरीब लोग हैं। तो इसी को डिफरेंस प्रिंसिपल कहा जाता है। सबको समझ में आ गया? हाँ पूछिए अमन।
हाँ, सर रॉल्स का जो प्रिंसिपल जस्टिस है वो दो है या तीन?
रॉल्स का प्रिंसिपल देखिए, पहला तो एक नंबर पे ये है और दूसरा में ए और बी है, ए और बी है, दूसरा के अंदर ए और बी है, ठीक है।
और ये सर यस सर।
लेकिन वैसे तीन है, हम लोग अगर आंसर पूछेगा तो तीन बोलिएगा, उतना डीप में नहीं जाना है कि एक प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस दिए, दूसरा के अंदर में दो ठो दिए, ऐसा करके।
हाँ बट सर यूनिवर्सिटी में सर बता रहे थे कि दो ही प्रिंसिपल पे आप लोग को आप करना है क्योंकि एक में लिबर्टी आएगा, ये जो दोनों नीचे वाला है ये दो मतलब दूसरे में आएगा।
हाँ दो ही, हाँ दो ही है, लेकिन हाँ ए बी, जैसे टू ए टू बी ऐसे करके, टू ए और टू बी ऐसा करके, बट हम
हाँ सर डिफ प्रिंसिपल ये जो है यही है ना, जिस सर मान लीजिए कोई डॉक्टर है वो एक लाख महीने कमा रहा है और कोई रिक्शा वाला है वो दस पंद्रह हजार महीने कमा रहा है, तो सर जो गवर्नमेंट टैक्स लेगी डॉक्टर से तो वो अ, गरीब लोगों के लिए एजुकेशन हेल्थ ये सब पे खर्च करेगी, तो सर यही डिफरेंस प्रिंसिपल है ना सर?
हम्म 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 हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मतलब अमीर लोगों से लेकर गरीब लोगों के बीच डिस्ट्रीब्यूट करना, और डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होना चाहिए जिससे गरीब लोगों को फायदा हो, ठीक है ना।
जी।
तो जॉन रॉल्स के आइडिया से ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे निकल के आता है। जॉन रॉल्स के आइडिया से ही प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का जन्म होता है, इस कॉन्सेप्ट का। कौन सा कॉन्सेप्ट? प्रोग्रेसिव टैक्सेशन। जो जितना ज्यादा कमाएगा उससे उतना ज्यादा टैक्स लिया जाएगा। अभी आप बजट देखे होंगे, तीन लाख से पांच लाख में इतना परसेंट टैक्स, पांच लाख से चालीस लाख में इतना परसेंट टैक्स, चालीस लाख से भी ज्यादा कमाता है तो और ज्यादा टैक्स। तो इसको प्रोग्रेसिव टैक्सेशन कहा जाता है। ठीक है, समझ में आ गया? जो दस करोड़ कमाएगा उस पर और टैक्स लगाएगा, ओके। और इसी बात को जो है ना नॉजिक नहीं स्वीकार करते हैं, कहते हैं कि तुम वो कमा रहे हैं अपने मेहनत से और तुम उस पर और टैक्स लगा दो, जो सौ करोड़ कमाएगा उससे तुम सब पैसा टैक्स में ले लो, गरीब को बांट दो, उस बेचारे का क्या गलती, अपना मेहनत से कमा रहा है। तो ये नॉजिक कहते हैं, कहते हैं कि एकदम फालतू जस्टिस का थ्योरी है, इसका फालतू बात कर रहा है। अच्छा, ये तब हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये समझ में आ गया कि ओरिजिनल पोजीशन में लोग थे, ओरिजिनल पोजीशन में लोगों ने तीन प्रिंसिपल को निकाला और ये तीन प्रिंसिपल कौन से हैं जिस पर सबको ही हामी भरेंगे कि सबको लिबर्टी मिलना चाहिए, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए और डिफरेंस प्रिंसिपल कि अगर संसाधनों का बंटवारा होना चाहिए तो गरीब लोगों को उसमें थोड़ा फायदा मिलना चाहिए, क्योंकि यहाँ किसी को नहीं पता कि कौन अमीर है कौन गरीब है, तो कोई इसको अपोज नहीं करेगा। ये चीज समझ में आ गया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट दो चार पॉइंट और हमें जॉन रॉल्स के बारे में समझना है। हम्म, ये सब तो हम सब बता दिए हैं आप लोगों को। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, देखिए जो यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल है वो डिग्निटी के खिलाफ है, इसीलिए यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल को वो रिजेक्ट कर देते हैं। तो ये तो हम समझा दिया आप लोगों को। यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट थिंग है, इसको समझिएगा। जो जॉन रॉल्स का जो थ्योरी है ना वो प्रोसीड्यूरल है। दो तरह का थ्योरी होता है, एक थ्योरी को बोलते हैं प्रोसीड्यूरल थ्योरी और एक को बोलते हैं substantive theory. Substantive theory, procedural theory का मानना है कि तुम प्रोसेस फॉलो करो, तुमको खुद आउटकम मिल जाएगा। अगर आप स्टेप्स दिया हुआ है, एल्गोरिदम कुछ दिया हुआ है, हाँ पूछिए।
सर अभी जो ये आपने बताया प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का कॉन्सेप्ट जॉन रॉल्स से निकल का था, एक बार प्लीज थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए।
हाँ, जैसे प्रोग्रेसिव टैक्सेशन, डॉक्टर एक लाख कमा रहा है, ठीक ना, तो दस परसेंट टैक्स लगा है। कोई डॉक्टर पचास लाख कमाएगा तो उस पर बीस परसेंट लगा देंगे। तो जो जितना ज्यादा कमाते जाएगा उतना ज्यादा उस, उसको हम लोग प्रोग्रेसिवली टैक्स करते जाएंगे। समझ में आया? जो जितना ज्यादा कमाएगा उतना ज्यादा टैक्स करेंगे उस पर, राइट।
Yes sir.
तीन लाख से कम कमाएगा तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगाएंगे, है कि नहीं, ऐसा करके।
Okay sir, thank you.
तो ये चीज है। तो जॉन रॉल्स का जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है ना, प्योरली प्रोसीड्यूरल इन नेचर है। प्रो, जो प्रोसीड्यूरल क्या होता है, प्रोसीड्यूरल थ्योरी कहता है कि आप अगर किसी प्रोसेस को फॉलो करेंगे ना तो आपको आउटकम, आपको उसका रिजल्ट अपने मिल जाएगा। तो प्रोसेस को फॉलो करें। जैसे आप धोनी के आप इंटरव्यू को सुनिएगा तो बोलते हैं धोनी की प्रोसेस फॉलो करें। आपको पेड़ को अगर आपको उसको सो करना है सीड को, तो आप सीड सो करें, उसमें पानी डालें, प्रोसेस पे ध्यान दें, खुद पेड़ बड़ा हो जाएगा, राइट। तो ये हो गया प्रोसीड्यूरल थ्योरी। एक होता है सब्सटैंटिव थ्योरी, वो प्रोसेस से ज्यादा आउटकम को महत्व देता है कि रिजल्ट आपको मिल रहा है कि नहीं। ऐसा नहीं कि आपने प्रोसेस फॉलो कर दिया, पता चला रात लास्ट में आपको रिजल्ट ही नहीं मिला, आपने अच्छे से मतलब कुछ गलती हो गया जिससे आपको रिजल्ट नहीं मिला। तो सब्सटैंटिव थ्योरी किस चीज पे फोकस करता है? आउटकम पे। और प्रोसीड्यूरल थ्योरी किस चीज पे फोकस करता है? तो प्रोसेस पे। ये चीज को ध्यान में रखिएगा, ओके। एक चीज और आपको ध्यान में रखना है कि ये जो ओरिजिनल पोजीशन पर बैठे हुए लोग हैं, जो वेल ऑफ इग्नोरेंस में हैं, लोग ओरिजिनल पोजीशन पे हैं, on the original position they are in the state of nature, like आप समझ सकते हैं। और ये ओरिजिनल पोजीशन पर पहुंचे कैसे? तो वेल ऑफ इग्नोरेंस से। इनके आंखों के ऊपर अज्ञानता की पट्टी, जो कि सच में पट्टी कोई नहीं बांधा है, अज्ञानता की पट्टी बंध गई, इसीलिए ये ओरिजिनल पोजीशन में पहुंचे। तो वेल ऑफ इग्नोरेंस वो इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जिससे ओरिजिनल पोजीशन का जन्म होता है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। अब ओरिजिनल पोजीशन में जो ये लोग तीन प्रिंसिपल दिया ना, ये अपने इंट्यूशन पर दिया। इंट्यूशन क्या होता है? रीजनिंग। इंट्यूशन समझते हैं, जैसे कोई कोई इतना लकी आदमी होता है, जैसे मेरा छोटा भाई, कुछ पढ़ता लिखता नहीं है, कुछ पढ़ता लिखता नहीं है, कैट का एग्जाम निकाल लिया, हम शॉक्ड, कैसे निकाल लिया, आज तक कभी नहीं पढ़ा था वो, मतलब ऑप्शन मारेगा ना चार गो में से उसका हमेशा सही होगा। और मेरा इतना किस्मत खराब है, मेरा इंट्यूशन इतना, जिसको सिक्स सेंस हम लोग कहते हैं, इतना खराब। हम बी एच यू का एग्जाम दे रहे थे, बी एच यू का एग्जाम ट्वेल्थ क्लास के बाद लॉ करने के लिए एक ऐसी एग्जाम का फॉर्म भरे थे, तो उसमें हम दो एलिमिनेट करते थे ना, तो जब हम आंसर करते थे तो दो में से जो एक सही होता था उसको छोड़ के हम गलत वाला ही करते थे। तो मेरा तो किस्मत कभी जीवन में साथ नहीं दिया, हम अपना मेहनत पे ही सारा कुछ करते आए हैं। तो ये बस एक एग्जाम्पल दे रहे हैं। इंट्यूशन का मतलब क्या होता है कि आपको उसका लॉजिक नहीं पता है, लेकिन आपको अंदर से लग रहा है कि नहीं यही आंसर होगा, तो उसको इंट्यूशन कहा जाता है। ओके, तो इंट्यूशन जो है ना, जो इंट्यूशन पर बेस्ड आपका होता है मेथड, उसको बोलते हैं रिफ्लेक्सिव इक्विलिब्रियम। क्या बोलते हैं उसको? रिफ्लेक्सिव इक्विलिब्रियम। तो इसको ध्यान में रखिएगा। ओके, तो ये लोग जो प्रिंसिपल दिया ना, ये लोग प्रिंसिपल दिया जो आपका ओरिजिनल पोजीशन में आकर, ये कौन सा मेथड का यूज करके दिया? तो रिफ्लेक्सिव इक्विलिब्रियम, अपना लॉजिक का कम यूज करके और इंट्यूशन का ज्यादा यूज करके। इन इंट्यूशन का कि अंदर से ऐसा लग रहा है, अंदर से दिल गवाही दे रहा है कि ऐसा होना चाहिए, सबको लिबर्टी मिलना चाहिए, तो हाँ यार दिल गवाही दे रहा है, मिल जाना चाहिए। लॉजिक भी काम कर रहा होगा कि अगर नहीं दिए सबको तो हो सकता है कि हम ही को ना मिले बाद में, लेकिन ये चीज यहाँ पे इसको ध्यान में रखना है। तो रिफ्लेक्सिव इक्विलिब्रियम, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ भी चुका है पहले, इक्विलिब्रियम, ये भी सबको समझ में आ गया। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट, जॉन रॉल्स का जो, हाँ बोलिए उदित।
ये रिफ्लेक्टिव इक्विलिब्रियम से पहले वाला जो आपने वो बताया था ना सब्सटैंटिव और वो वो बिल्कुल समझ नहीं आया।
सब्सटैंटिव जिसमें आप आउटकम पे फोकस करें, रिजल्ट पे फोकस करें। जैसे मार्क्सिस्ट लोग जो होते हैं ना, वो सब्सटैंटिव थ्योरी पे फोकस करते हैं। जैसे आप सुने होंगे प्रोसीड्यूरल डेमोक्रेसी और सब्सटैंटिव डेमोक्रेसी। तो प्रोसीड्यूरल डेमोक्रेसी में क्या होता है कि चुनाव सही ढंग से करा लिए जाते हैं, मतलब अगर आप अच्छे से प्रोसेस को फॉलो करेंगे, स्टेप्स फॉलो करेंगे, तो आपका रिजल्ट सही होगा। मैं ऐसे एग्जाम्पल दूं कि आपको CUET PG निकालना है तो आप रिजल्ट पे फोकस ना करें, आप प्रोसेस पे फोकस करें, आप सही से पढ़ें, मॉक्स लगाएं, क्लासेस अटेंड करें, रिवाइज करें बार बार, तो ये आपका प्रोसेस हो गया। तो इसी को बोलेंगे हम लोग procedural work. You do just your procedural action, you will get your result. तो ये प्रोसीड्यूरल एक्शन हो गया। और रिजल्ट पर कौन फोकस करेगा, तो डायरेक्ट कोई कोई लोग होता है जो रिजल्ट पे डायरेक्ट फोकस करता है। ओके, प्रोसेस से उसको मतलब नहीं है, रिजल्ट सही होना चाहिए। ऐसा होता है ना प्रैक्टिकल में, प्रोसेस क्या हुआ कोई मतलब नहीं, टीचर का चाटुकार है, थोड़ा सा थोड़ा सा बटरिंग करते हैं टीचर को तो मिल जाता है तीस में तीस कभी कभी किसी किसी को, तो वो रिजल्ट पे फोकस करता है, प्रोसेस से उसको मतलब नहीं है। इस तरह से आप समझ सकते हैं। समझ में आया?
ठीक है सर।
मतलब प्रॉपर एग्जाम्पल नहीं था बट इस तरह से आप समझ सकते हैं। वो प्रॉपर एग्जाम्पल सेकंड वाला नहीं था, फर्स्ट वाला CUET PG वाला एकदम परफेक्ट एग्जाम्पल था, तो उस तरह से समझ सकते हैं। तो ये चीज समझ में आया?
तो सर इसमें जॉन रॉल्स प्रोसेस पर ध्यान देते हैं आ, मतलब अ, मतलब प्रोसेस पे ध्यान देने का मतलब बस यही है क्योंकि वो एक मतलब सिस्टमेटिकली तरीके से बताते हैं कि वेल ऑफ इग्नोरेंस होगी।
हाँ हाँ, अगर हाँ अगर अगर जस्टिस चाहिए समाज में, हाँ अगर जस्टिस चाहिए तो इसको फॉलो कर लीजिए, इसको फॉलो कर लीजिए, इसको फॉलो कर लीजिए, एकदम लाइन से जस्टिस हो जाएगा समाज में।
हम्म।
समझ रहे हैं बात को?
अच्छा ठीक है ठीक है, अब समझ आया।
हाँ ये मतलब हो गया उनका, ठीक ना। तो प्रोसेस फॉलो कर लीजिए, लिबर्टी प्रिंसिपल फॉलो कर लीजिए, equality of opportunity principle follow कर लीजिए, और ये वाला फॉलो कर लीजिए, ओके, डिफरेंस प्रिंसिपल। अब जॉन रॉल्स का जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है ना, ये लेक्सिकल ऑर्डर को फॉलो करता है। लेक्सिकल ऑर्डर का मतलब कि ये जो प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस है ना, इसका प्रायोरिटी का ऑर्डर है कि सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कौन, तो सबसे ज्यादा महत्व इन्होंने लिबर्टी को दिया है। किसको दिया है सबसे ज्यादा महत्व? लिबर्टी को। दूसरे नंबर पर किसको महत्व दिया है? तो दूसरे नंबर पर इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी ही आना चाहिए, और तीसरे नंबर पर जाके डिफरेंस प्रिंसिपल। अगर कोई पूछेगा कि डिफरेंस प्रिंसिपल और लिबर्टी में किसको ज्यादा महत्व दें, तो वो किसको महत्व देंगे? लिबर्टी को। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी व्यक्ति के स्वतंत्रता का हनन हो जाता है ज्यादा टैक्स ले लेने से, तो बोलेंगे ठीक है इसे थोड़ा कम ही लो, स्वतंत्रता is more important than difference principle को फॉलो करना, गरीबों की मदद करना। तो इसीलिए कभी-कभी इनको बोला जाता है कि कैपिटलिस्ट हैं, क्योंकि हो सकता था कि इसको भी ये ज्यादा महत्व दे सकते थे लेक्सिकल ऑर्डर में, पर इन्होंने किसको ज्यादा महत्व दिया? तो सबसे पहला इस प्रिंसिपल को। तो ये ध्यान में रखिएगा कि जॉन रॉल्स का ऐसे क्वेश्चन आता है कि जॉन रॉल्स का थ्योरी जो है वो लेक्सिकल ऑर्डर को फॉलो करता है, तो एक तो ये क्वेश्चन बनेगा, और लेक्सिकल ऑर्डर है तो उसका प्रायोरिटी क्या है, प्रेफरेंसेस क्या क्या है। तो सबसे पहला तो प्रेफरेंस नंबर वन हो गया, फिर टू हो गया, और टू के बाद थ्री। तो इसीलिए मैंने वन टू थ्री लिखा है, ए बी नहीं लिखा था यहाँ पे। समझ में आ गया लेक्सिकल ऑर्डर का मतलब? Principles are arranged in a certain order and you need to follow the principle in the same order in order to recognize the justice in a society. If you are following the principle in the same manner as given, then only you could actually, yeah, हाँ पूछिए नाजमीन।
सर आपने अभी क्या बोला कि रॉल्स को कैपिटलिस्ट बोलते हैं?
हाँ कि कैपिटलिस्ट अमेरिका को सपोर्ट करते थे, अमेरिका के ही रहने वाले थे, तो कैपिटलिस्ट ये ऐसा कहा जाता है, कहा जाता है। अब एग्जाम में आएगा तो मत लिखिएगा, एग्जाम में लिबरल इगैलिटेरियन लिखना है, ये तो क्रिटिसिज्म ये सब में आएगा। ओके,
ओके सर।
ऐसी मैंने मतलब ऐसी मैं बता रहा था कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे करके। तो ये हो गया, ये इंपॉर्टेंट है लेक्सिकल ऑर्डर वाला। अब आगे क्या इंपॉर्टेंट है वो जान लीजिए।
आगे तो इंपॉर्टेंट पहले मैं यहीं से शुरू कर देता हूँ। सबसे पहले तो रोबोट नॉजिक, वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेसिव टैक्सेशन वाले पे वो कहते हैं कि वो एकदम गलत बात है, और इंटाइटलमेंट थ्योरी ऑफ जस्टिस देते हैं कि जो जितना मेहनत करके कमा रहा है भाई, अगर उसको उतना अपना हक नहीं मिल रहा है तो उसके साथ जस्टिस नहीं हो रहा है। तो रोबोट नॉजिक क्रिटिसाइज किए। फिर अमर्त्य सेन क्रिटिसाइज करते हैं। अमर्त्य सेन कहते हैं, दो प्रिंसिपल देते हैं, नीति और न्याय। नीति का मतलब होता है कानून, प्रोसेस, प्रोसेस और न्याय। तो अमर्त्य सेन कहते हैं कि नीति और न्याय में ना अधिक महत्वपूर्ण न्याय है। आपने कितने भी नीति को फॉलो किया, प्रोसेस को फॉलो किया, लेकिन अंततः अ-, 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 अगर आपको न्याय नहीं मिला तो वो बेकार बात है। फिर तो जॉन जो अमर्त्य सेन है ये कैसे जस, जो है जस्टिस को फॉलो करते हैं, सब्सटैंटिव जस्टिस को। और ये कौन से बुक में ये सब बात बोल रहे हैं, आइडिया ऑफ जस्टिस नाम का इनका बुक है अमर्त्य सेन का। तो ये नीति और न्याय का कॉन्सेप्ट देते हैं और कहते हैं कि नीति से ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, न्याय महत्वपूर्ण है। नीति मतलब प्रोसेस, न्याय मतलब substantive, the result, the outcome. ये चीज समझ में आया। फिर उसके बाद रोनाल्ड डॉर्किन। तो अगर हम रोनाल्ड डॉर्किन की बात करें, हाँ पूछिए,
तो सर मतलब उनके जस्टिस में, मतलब जो जॉन रॉल का जस्टिस का कंसेप्ट है उसमें सबको न्याय मिल तो रहा है, मतलब फिर क्या, मतलब क्रिटिसिज्म क्या है?
नहीं मिल रहा है ना। अगर आप प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं तो उसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं, टैक्स की चोरी की जाती है, बहुत सारा करप्शन आपको देखने को मिलता है, है कि नहीं। तो ये क्रिटिसिज्म वाले पार्ट में जाएंगे तो समझ में आएगा हम लोगों को। डिफरेंस प्रिंसिपल कितने बेहतर तरीके से हम लोग फॉलो करते हैं कि जो गरीब लोग हैं उन्हीं को जो है वो अपना अधिकार मिले। बहुत लोग तो अमीर होते हैं, वो ई डब्ल्यू एस बनवा लेते हैं, आरक्षण ले लेते हैं, उसमें बहुत सारे लोग आते हैं, मैं क्या बताऊं, है ना। फिर बहुत सारे लोग इंदिरा आवास का योजना है उसका लाभ ले लेते हैं, जबकि उसमें वो आते नहीं है। तो आपका नीति से ज्यादा इंपॉर्टेंट है न्याय। आपको जो है ना जस्टिस को रियलाइज करना होगा, ना कि जस्टिस के प्रिंसिपल को फॉलो करना है। ये समझ में आ गया?
Okay sir.
तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। नीति और न्याय का कॉन्सेप्ट किसका था? अमर्त्य सेन का। कहाँ पे था? आइडिया ऑफ जस्टिस नाम के बुक में। क्यों दिया था? क्रिटिसाइज करने के लिए जॉन रॉल्स को। किसको ज्यादा महत्व देते हैं? सब्सटैंटिव जस्टिस को। अमर्त्य सेन किसको महत्व देते थे? प्रोसीड्यूरल जस्टिस को। अमर्त्य सॉरी सॉरी गलती बोल दिए। जॉन रॉल्स जो है किसको महत्व देते थे? प्रोसीड्यूरल जस्टिस को, माने नीति को ज्यादा महत्व देते थे। अमर्त्य सेन किसको महत्व देते हैं? सब्सटैंटिव जस्टिस को, मतलब न्याय को ज्यादा महत्व देते हैं। समझ में आ गया सबको? अब यहाँ पे देखिए रोनाल्ड डॉर्किन क्रिटिसिज्म करेंगे इक्वालिटी ऑफ what. तो यहाँ पे कह रहे हैं इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात। देखिए है ना, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए सबको दूसरे प्रिंसिपल में। तो यहाँ पे रोनाल्ड डॉर्किन बोलेंगे ना कि अपॉर्चुनिटी का इक्वालिटी देके ना कोई फायदा नहीं है। अगर आप लोगों को अवसर की समानता दें तो अवसर की समानता देने से कोई फायदा नहीं होगा, आपको लोगों को संसाधन की समानता देनी होगी।
अवसर की समानता से अगर जिसके पास अधिक संसाधन है, अब मान लीजिए कोई अमीर आदमी है, उसको आप एक ही अवसर, मान लीजिए एक रेस में आप लोग दौड़ रहे हैं, ठीक है, दो आदमी, एक अमीर आदमी है, एक गरीब आदमी है, ठीक है। अमीर आदमी के पास रिबॉक का शू है, अमीर आदमी एनक्लेट पहना हुआ है, वो बढ़िया कोच से ट्रेनिंग ले रहा था, और एक गरीब आदमी है, बेचारे के पास जूता नहीं है, उसके पास ट्रेनिंग नहीं था, है ना, उसके पास रिसोर्स है ही नहीं, संसाधन ही नहीं है। अवसर दोनों को दे दिए, बोले जाओ दौड़ो जाके एथलीट वाला फील्ड में, अवसर दिए ना दोनों को, इसको थोड़ी रोक रहे हैं दौड़ने से, तुम भी दौड़ो, पर जीतेगा कौन? जीतेगा वही जिसके पास संसाधन है, अमीर आदमी। बात समझ में आया? तो इसीलिए ये कहते हैं कि अवसर की समानता देने से नहीं काम चलेगा। अगर आप दो व्यक्ति को सेम अवसर दे दें, अगर आप दो व्यक्ति को दसवीं क्लास के आई, अगर आईआईटी के एक अगर परीक्षा में बैठा दें, दोनों व्यक्ति को आप बैठाते हैं तो अवसर तो समान दे रहे हैं। एक व्यक्ति एलिन में जाके कोचिंग कर रहा है और एक व्यक्ति जो है फिजिक्स वाला में जाके पढ़ रहा है, दूसरा व्यक्ति घर में बेचारा सेल्फ स्टडी किया है, तो दोनों को एक अवसर दिए तो दोनों का आउटकम एक ही होगा। आपको रिसोर्सेस का समानता देना होगा, संसाधन बराबर बराबर देना होगा। दोनों को एलिन में पढ़ाइए, दोनों एलिन में पढ़े और तब आईआईटी के एग्जाम में बैठाइए, उसके बाद जो रिजल्ट आएगा उसको हम मानेंगे। समझ में आया? तो रिसोर्सेस की इक्वालिटी होनी चाहिए। समानता किस चीज की होनी चाहिए? संसाधनों की, ना कि अवसरों की। समान अवसर देने से जिनके पास ज्यादा संसाधन है वह जीत जाएंगे, इसीलिए अवसरों की जो है वो समानता होनी चाहिए। सब, ये सबको समझ में आया? जो आपका रोनाल्ड डॉर्किन का क्रिटिसिज्म है वो काफी लॉजिकल है और इससे हम भी ताल्लुकात रखते हैं, मतलब ठीक बात है, ठीक बोल रहे हैं। कोई डाउट है तो पूछिए प्लीज। अमर्त्य सेन एक और ऊपर स्टेप चले जाते हैं इक्वालिटी की बात करते करते, कहते हैं कि कि जॉन रॉल्स तो गलत है ही कि अवसर की समानता की बात कर रहे हैं, ये डॉर्किनो गलत है, ये बोल रहा है संसाधन की समानता। वो एग्जाम्पल देते हैं अपने बुक में, एक महिला होती है, एक महिला होती है, उसके पास दस करोड़ रुपए होते हैं। अब कितना रुपए था ये हमको ध्यान में नहीं है, पर उसके पास बहुत पैसे होते हैं महिला के पास, पर उसके पास साक्षरता नहीं है। साक्षरता मतलब he is illiterate, she is illiterate, that women is illiterate. हाँ पूछिए।
अ, सर ये जो अ, रोनाल्ड डार्किन बोलते हैं इक्वलिटी ऑफ रिसोर्स, सर ये बात तो शायद ज- ये जॉन रॉल्स भी बोलते हैं, रिसोर्सेज की समानता कहते हैं, बट बोलते हैं समानता होने के बाद अगर कोई टैलेंट, मतलब जिसमें टैलेंट ज्यादा है अगर वो आगे निकल जा रहा है तब वो मतलब सर जस्टिस।
हाँ हाँ। नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा बात नहीं है, ये गलत बात है। ये हम लोग ड्यू के रीडिंग में पढ़े थे, ऐसा कोई बात नहीं है। हम लोग इक्वालिटी ऑफ व्हाट पूरा बुक पढ़े हैं और इसी पे इक्वालिटी ऑफ व्हाट था। हम लोग को अशोक जो आचार्य सर है वो पढ़ाए हैं, जो ड्यू के प्रोफेसर हैं।
ऐसा कोई बात नहीं है।
Okay sir, thank you.
तो ये तो ये चीज समझ में आया। वो अवसर की समानता की बात सिर्फ करते हैं, रिसोर्सेज रिसोर्सेज की बात नहीं करते हैं। अब आपके सर पता नहीं कोई यूट्यूब चैनल फॉलो करके ये सार कॉन्सेप्ट वाला मैं से बताया हुआ है। हम लोग जब डीयू में थे तो वो वीडियो देखे थे एक बार, फिर बाद में हम लोग का टीचर बताया तो हम लोग पूछे उनसे जाके, तो बोले कि का यूट्यूब चैनल मत देखा करो, ओरिजिनल रीडिंग पढ़ा करो। मतलब मेरा देखिएगा, हम नहीं बोल रहे हैं कि मेरा मत देखिएगा, मेरा देखिएगा आप लोग यूट्यूब चैनल, हम ठीक बताते हैं। इक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेस, ओके। जो है ना अमर्त्य सेन एक और स्टेप आगे चले गए, बोले कि अवसर का समानता देने से भी काम नहीं चलेगा, संसाधन का समानता देने से भी काम नहीं आ, आपको चलेगा, आपको क्षमताओं की समानता देनी चाहिए। क्षमता एक होनी चाहिए लोगों के पास, उसकी समानता होनी चाहिए। इसका एग्जाम्पल क्या देते हैं, कहते हैं एक बूढ़ी महिला, बहुत पैसे हैं उसके पास, पर सक, जो साक्षरता दर है बिल्कुल नहीं है, पढ़ी लिखी नहीं है, अनपढ़ है बेचारी। अनपढ़ है तो उससे प्रॉब्लम क्या है, अनपढ़ है तो कोई उसको बेवकूफ बना सकता है, कैपेबिलिटी नहीं है, इतना सारा संसाधन होते हुए भी वो कुछ नहीं कर सकती। तो उसको पढ़ाएं लिखाएं, उसके पर्सनालिटी के डेवलपमेंट कराएं आप, उसके व्यक्तित्व का विकास कराएं, तब जाकर अंततः उसके पास इक्वालिटी होगी। तो ये कैपेबिलिटी अप्रोच इसी को कहते हैं कि समानता किस चीज की होनी चाहिए, क्षमता की समानता। जॉन रॉल्स क्या बोलेंगे, अवसर की समानता। रोनाल्ड डॉर्किन क्या बोलेंगे, इक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेस, संसाधनों की समानता। और अमर्त्य सेन क्या बोलेंगे, क्षमताओं की समानता, कैपेबिलिटी अप्रोच। सबको समझ में आ गया यहां तक, कोई डाउट नहीं है? हाँ मनीष पूछिए।
सर तो अमृता सेन का अम, अमर्त्य सेन कहता है कि जो अ, नीति है, जो लॉ है, उससे ज्यादा इम्पोर्टेंट है जस्टिस।
हाँ हाँ पूछिए पूछिए। हाँ हाँ
जस्टिस मोर इम्पोर्टेंट है, न्याय, जस्टिस ही है सर।
न्याय। हाँ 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 हाँ
हाँ, तो ये मोर इम्पोर्टेंट है। अब जस्टिस कब आएगा सर? जस्टिस का जैसे कोई भी कंट्री, हमारे कंट्री में जस्टिस कब आता है? न्याय के थ्रू आता है, लॉ के थ्रू आता है जस्टिस।
हाँ तो मतलब आप ये पूछना चाह रहे हैं कि कानून ही नहीं रहेगा तो जस्टिस होगा कहाँ से, है ना?
नहीं नहीं सर, मेरा क्वेश्चन है क्या हमेशा लॉ जो है, हमेशा क्या लॉ जस्टिस देगा इन व्यक्ति को? क्या हमेशा कानून जस्टिस दे सकता है?
तो यही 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 तो बात ये बोल रहे हैं कि प्रोसीजर पर आप जो बात पॉइंट कर रहे हैं ना, एकदम सेम बात अमर्त्य सेन बोल रहे हैं कि अगर आप नीति बना लेना तो वो नीति एकदम जरूरी नहीं है कि लोगों को न्याय दे ही, तो इसीलिए नीति से ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, न्याय जरूरी है। आप बात समझ रहे हैं, जो आप बात बोल रहे हैं, आप आइडिया ऑफ जस्टिस पढ़िएगा तो यही बात वो बोल रहे हैं, ठीक है ना, कि कई बार,
Yes yes sir, yes sir. तो कोई और तरीका कैसे हो सकता है? जस्टिस तो कभी तक फिर इंसान को जस्टिस तो मिल ही नहीं सकता है सर। कानून एक बोलता है कि लॉ जो है वो जस्टिस दे सकता है इंसान को।
हाँ हाँ,
लॉ भी जब जस्टिस नहीं देगा तो जस्टिस कैसे आएगा? जस्टिस तो आएगा ही नहीं फिर सर।
नहीं तो हमें देखिए ये कहते हैं कि केंद्र में आप आप कानूनों को बनाइए, कानूनों को बनाइए, पर आप कानूनों को, कानून को ध्यान में मत रख के काम कीजिए, आप एंड रिजल्ट को देखकर कानून बनाइए। रिजल्ट आपका क्या है, जस्टिस।
आप इसको देख के इन कानूनों को बनाइए, ना कि इन कानूनों को बनाइए और बाद में आप तय कीजिए कि इसे जस्टिस मिलेगा कि नहीं। तो केंद्र में क्या है? जस्टिस, और इनके केंद्र में क्या है? प्रोसीजर। समझ रहे हैं बात को?
लेकिन सर कोई फिर यही बोल रहा है कि कोई भी कोर्ट सर जब भी फैसला सुनाती है तो क्या वो जस्टिस को मानती है?
हम्म हम्म।
कानून को ही मानती है, जो लॉ है लॉ पे ही चलती है।
ना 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 ना, ऐसा बात नहीं है जी, ऐसा बात नहीं है। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट है ना हमारे यहाँ। तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या कहता है कि सबसे पहले तो कानूनों की ही जांच करेंगे कि कानून जस्टिस देने लायक आप बनाए हैं कि नहीं बनाए हैं। अगर कानून ही जस्टिस देने लायक नहीं है तो फिर उस कानून को रद्द कर दिया जाता है, उस कानून को सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट नहीं मानता है। तो ये इस प्रथा का शुरुआत हुआ ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का अमेरिका में, कि सबसे पहले तो कानूनों की ही जांच होगी कि ये कानून क्या सच में न्याय संगत है। अगर न्याय संगत है तभी कोर्ट इस कानून को मानेगा, वरना नहीं मानता है। ये ऐसा है हमारे यहाँ भी, पहले ऐसा नहीं था, लेकिन 1980 के दशक में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को अपनाया है।
तो ओके
लेकिन वही क्वेश्चन आएगा, अगर इंडिया यूएस दोनों ऑप्शन में रहेगा और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, तो पहले यूएस मारिएगा, यूएस नहीं रहेगा तब इंडिया मारिएगा, ये बोलने का मतलब है, ठीक है ना।
ओके
ये ये इसका आंसर हो सकता है। तो ये यहाँ यहाँ तक आप सबको समझ में आ गया। तो इसके बाद क्या बच गया? इसके बाद तो विल क्लिमिका, विल क्लिमिका का तो हाँ, विल विल क्लिमिका इसको क्रिटिसाइज करते हैं जॉन रॉल्स को, कहते हैं कि हम जस्टिस का यूनिवर यूनिवर्सलिस्ट थ्योरी दे रहे हैं। कहते हैं विल क्लिमिका कि मल्टीकल्चरल सोसाइटी हमें देखने को मिलता है, बहुसंस्कृतीय समाज, और बहुसंस्कृतीय समाज में अलग अलग उनके मूल्य होते हैं, अलग अलग उनके norms, values, traditions, customs, convention होते हैं। तो आप सब पर क्यों थोप रहे हैं अपने जस्टिस को, अपने थ्योरी ऑफ जस्टिस को? ओके, तो ये विल क्लिमिका ऐसा इसको करके क्रिटिसाइज करते हैं। इतना समझ में आ गया। अब और भी लोग बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं विल क्लिमिका के जैसे ही कम्युनिटेरियन लोग इनको क्रिटिसाइज करेंगे। ओके, कम्युनिटेरियन जैसे माइकल वाल्जर हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये सब, ये सब CUET PG के लिए ही है, जितना बताए सब CUET PG के लिए। रॉल्स पूरा CUET PG के ही सिलेबस को दिमाग में रख के बताए हैं। तो माइकल वाल्जर क्या बोलते हैं अपने स्फीयर ऑफ जस्टिस में? माइकल वाल्जर बोलते हैं कि जो इंडिविजुअल है वो लोग हैं सिचुएटेड सेल्फ, वो लोग जो समाज में है उसी प्रकार से जो है, जो समाज में है उसी प्रकार से उन लोगों का प्रिंसिपल डेवलप होगा, सिद्धांत वो लोग अपना बनाएगा। तो आप लोग कैसे जो है, आप रॉल्स साहब बोल रहे हैं कि सब समाज में एक ही प्रिंसिपल सब विड्रॉ करेगा, तो माइकल वाल्जर कम्युनिटेरियन क्रिटिक करते हैं रॉल्स थ्योरी ऑफ जस्टिस का, और रॉल्स इसका जवाब देते हैं अपने बुक को लिख के। तो अगर ये पूछा जाए कि पॉलिटिकल लिबरलिज्म किसको जवाब दिया गया, तो पॉलिटिकल लिबरलिज्म जो है रॉल्स के द्वारा जवाब था किन लोगों को, कम्युनिटेरियन लोगों को। और कम्युनिटेरियन लोगों को कहते हैं कि ओवरलैपिंग कंसेंसस का एक थ्योरी देते हैं।
तो ये ओवरलैपिंग कंसेंसस का थ्योरी किसका है? जॉन रॉल्स का। कहते हैं कि सोशल स्फेयर में मे बी आपका एक बात पर कोई मतलब ना टिके अलग अलग समाज का लोग, पर पॉलिटिकल स्फेयर में एक बात जरूर ऐसा होगा जिस पर पूरा समाज जो है एक जगह आपको दिखाई देगा। ये चीज समझ में आया? ओवरलैपिंग कंसेंसस मतलब एक जगह सबका कंसेंसस जरूर आके मैच करेगा, वो कोई भी समाज हो दुनिया का, पॉलिटिकल स्फेयर में। ये आप लोग को डिटेल में डीयू में पढ़ना भी है। हाँ,
सर माइकल वॉल्जर ने क्या कहा था वो बताना।
आ, माइकल वाल्जर का समझिएगा तो ज़्यादा डीप हो जाएगा। बताया, आ, ये कह रहे हैं ना कि ये थ्योरी ऑफ जस्टिस पूरे दुनिया में लागू हो सकता है, तो माइकल वाल्जर कह रहे हैं कि इंडिविजुअल सिचुएटेड सेल्फ है। सिचुएटेड सेल्फ मतलब अलग अलग लोग अलग अलग धर्म से बिलोंग करते हैं, जाति से बिलोंग करते हैं, अलग अलग स्थान से बिलोंग करते हैं, और जिस परिप्रेक्ष्य में वो पले बढ़े हैं, जिस वो सोसाइटी में रह रहे हैं, उसी सोसाइटी के हिसाब से उनका मेंटालिटी है, उसी सोसाइटी के हिसाब से उनका सोच, उनका नॉर्म्स, उनका वैल्यूज है। तो तो जितने भी लोग हैं अलग अलग समाज के, वो एक ही प्रिंसिपल के साथ कैसे आगे आएंगे? जैसा उन्होंने तीन प्रिंसिपल दिया, जैसे लिबर्टी प्रिंसिपल दिया, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी प्रिंसिपल दिया, डिफरेंस प्रिंसिपल दिया, तो वो तीनों प्रिंसिपल के साथ ही कैसे आगे आएंगे? हो सकता है अलग अलग हो। ये चीज समझ में आया?
अच्छा सर ये थोड़ा वो मल्टीकल्चरलिज्म वाले से थोड़ा।
हाँ हाँ, मिलता जुलता है, ऐसा ही समझिए। बस इसमें इतना याद रख लेना, ये सब पढ़ना है डीयू में, मास्टर्स में यही सब चीज पढ़ना है कि Michael Walzer sphere of justice में किसका क्रिटिसिज्म करते हैं, तो जॉन रॉल्स का।
ओके।
बस इतना ध्यान में रखना है। जॉन रॉल्स उसका जवाब कैसे देते हैं, तो पॉलिटिकल लिबरलिज्म नाम के बुक को लिख के इसका जवाब देते हैं, और उसमें ये कॉन्सेप्ट देते हैं ओवरलैपिंग कंसेंसस का। तो पूछा जाएगा जॉन रॉल्स का कॉन्सेप्ट ओवरलैपिंग कंसेंसस मिलाना पड़ेगा जॉन लॉक, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, very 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 important point. ये चीज समझ में आ गया? ओवरलैपिंग कंसेंसस ये बड़ा डीप है, इसमें हम लोग को पूरा एक बुक ही पढ़ना पड़ा था एक्चुअली। हम लोग स्फेयर ऑफ जस्टिस ही पढ़े थे इसके लिए, दो तीन चैप्टर इसका। तो ये चीज समझ में आया? बस इतना ध्यान रखिए कि ओवरलैपिंग कॉन्सेंसस का कॉन्सेप्ट कौन दिया है, जॉन रॉल्स दिया है, वरना कंफ्यूज हो जाइएगा। अब यहाँ पर टाइम कितना हुआ, नौ पैंतीस हो रहा है, दस बजे तक कंटिन्यू कर सकते हैं हम लोग। रोबोट, ये तो नॉजिक वाला हम आपको बता दिए, नॉजिक जैसे टैक्स ज़्यादा ज़्यादा बढ़ा रहे हैं तो लोगों से आप लूट रहे हैं उनका पैसा, तो नॉजिक जो है क्रिटिसाइज करते हैं जॉन रॉल्स को, तो ये इनका कॉन्सेप्ट है इंटाइटलमेंट थ्योरी ऑफ जस्टिस का, ये तो बता ही दिए। अमर्त्य सेन का भी हम बता दिए, प्रोसीड्यूरल क्रिटिक है, ये सब्सटैंटिव थ्योरी को ज़्यादा महत्व देते हैं, सब्सटैंटिव थ्योरी ऑफ जस्टिस को ज़्यादा महत्व देते हैं, थ्योरी ऑफ जस्टिस ये किस चीज़ का कॉन्सेप्ट देते हैं, नीति एंड न्याय, N Y A Y A, न्याय। कौन से बुक में? तो बुक का नाम है आइडिया ऑफ जस्टिस। इनका एक और बुक है, बड़ा अच्छा बुक है, पढ़िएगा कभी, argumentative Indians, idea of justice. वो सब भी हम लिखवा देंगे जब हम लोग इंडियन पॉलिटिकल थ्योरिस्ट को करेंगे ना, जैसे अतुल कोहली हो गए, फिर आपके अशोक वार्ष्णेय, फिर आपके आशु आशुतोष वार्ष्णेय हो गए, ये लोग को करेंगे हम लोग ना, पार्था चटर्जी लोग को तो हम लिखवा देंगे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन लोगों का बुक होगा। ओके, आशीष नंदी हो गए, आशीष नंदी का इंटीमेट एनिमी, राइट। तो ये सब बुक हम लोगों को ध्यान में रखना है। ये हो गया। यहाँ पर देखिए कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो है ना बहुत लोगों को नहीं आता है। एक टर्म होता है इंटरनेशनल जस्टिस, एक टर्म क्या होता है इंटरनेशनल जस्टिस, और एक टर्म होता है ग्लोबल जस्टिस। ये दोनों में क्या अंतर है ये समझिए सबसे पहले। जब हम लोग इंटरनेशनल जस्टिस की बात करते हैं तो हम दो देशों के बीच में न्याय की बात करते हैं, दो देशों के बीच में। मतलब जब इंटरनेशनल जस्टिस का बात होगा तो वहां हम बॉर्डर्स को देखते हैं, बॉर्डर्स को। भारत और पाकिस्तान के बीच में न्याय की बात को करेंगे, रशिया और अमेरिका के बीच में न्याय हो रहा है इंटरनेशनल लेवल पर कि नहीं, यूक्रेन और रशिया के बीच में न्याय हो रहा है कि नहीं। तो इंटरनेशनल जस्टिस में हम लोग न्याय की बात करते हैं, यहाँ हम लोग जस्टिस अमोंग द स्टेट्स, ये कॉन्सेप्ट है, justice among the states. Okay, और ग्लोबल जस्टिस में हम लोग ग्लोबल जस्टिस में देशों को नहीं देखते, हम लोग पूरे के पूरे दुनिया के लोगों को देखते हैं और पूरे के पूरे दुनिया के लोगों के बीच में न्याय हो रहा है कि नहीं। तो ग्लोबल जस्टिस जो है ना, अपने आप में कॉस्मोपॉलिटन फिनोमिना है। कॉस्मोपॉलिटन मतलब पूरे दुनिया में आपको व्याप्त ये देखने को मिलेगा। ओके, तो कॉस्मोपॉलिटन, राइट, ये आप ध्यान में रखिएगा। अगर हम लोग ग्लोबल जस्टिस की बात करेंगे तो एक नेपाल के नागरिक को देखेंगे और एक भारत के नागरिक को, क्या सुविधाएं दोनों को मिल रही है, दोनों की क्या स्थिति है, ये देखेंगे। तो हम लोग जब ग्लोबल जस्टिस की बात करते हैं तो महत्व किसको देते हैं? इंडिविजुअल्स को महत्व देते हैं, व्यक्तियों को महत्व देते हैं जो कि अलग-अलग देशों में रह रहे हैं। इसका मतलब ग्लोबल जस्टिस में हम लोग जितने भी स्टेट्स के बाउंड्रीज हैं उसको सरपास कर जाते हैं, उसके अंदर चले जाते हैं। लेकिन वही अगर हम इंटरनेशनल जस्टिस की बात करते हैं तो इंटरनेशनल जस्टिस के केंद्र में स्टेट्स, स्टेट्स यानी देश होते हैं, कंट्रीज होते हैं। तो ये चीज को ध्यान में रखिएगा। अब ग्लोबल जस्टिस से ये थिंकर रिलेटेड है, ये थिंकर थॉमस पोग, इसको ध्यान में रखिएगा। ये ग्लोबल जस्टिस का कॉन्सेप्ट देता है। ग्लोबल जस्टिस माने इंडिविजुअल वाला जो हम बताए। और चार्ल्स बिट्स जो है ये इंटरनेशनल जस्टिस का कॉन्सेप्ट देता है।
चार्ल्स ब्लिट्ज के बारे में हम लोग बड़ा डिटेल में पढ़े थे एक आर्टिकल में ड्यू में, हम बता रहे हैं थोड़ा सा कहानी। ये इंटरनेशनल जस्टिस की बात करता है। और गलती से ग्लोबल जस्टिस इसका टिक मारने आएगा तो मत छोड़ दीजिएगा कि सर ग्लोबल जस्टिस बता दिए थे। ये दोनों टर्म बहुत लोग एक ही समझते हैं, इसीलिए हम अंतर बता दिए थोड़ा डीप में जाके, ये मास्टर्स में आप लोगों को पढ़ना है, ओके। तो दोनों ही ग्लोबल जस्टिस से बिलोंग करते हैं ऐसा समझिए, लेकिन थोड़ा डीप में जाकर बताएं तो ये इंटरनेशनल जस्टिस से बिलोंग करते हैं और ये ग्लोबल जस्टिस से बिलोंग करते हैं। और इंटरनेशनल जस्टिस में हम देशों के बीच में न्याय देखते हैं और ग्लोबल जस्टिस में जो देशों के अंदर जो लोग हैं उनके बीच में न्याय को देखते हैं। एक, एक व्यक्ति दूसरा देश का व्यक्ति, उन दोनों के बीच में क्या न्याय की स्थिति है उसको देखते हैं। ये चीज हम बताएं। अब कहानी ऐसा है कि ये जो चार्ल्स जो ब्लिट्ज होते हैं ना, चार्ल्स ब्लिट्ज जो होते हैं ये यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे होते हैं, और जॉन रॉल्स जो है, जैसे आप लोग डी यू जे एन यू में जा, अगर जाइएगा, बड़ा महान महान जैसे आशीष नंदी कभी कभी आपको देखने को मिल जाएंगे, और बहुत बड़े बड़े पॉलिटिकल थिंकर अशोक आचार्य खुद आपको पढ़ाएंगे। तो जिनका आप लोग बुक पढ़ते हैं ना, उनसे आप लोग पढ़िएगा। तो इसी तरह से जॉन रॉल्स आया करते थे इनके यूनिवर्सिटी में और आकर स्पीच दिया करते थे और उस समय अपना बुक लिखा ही करते थे। ये जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है 1971 वाला लिखा ही करते थे। तो सभी लेक्चर को अटेंड किया करते थे चार्ल्स ब्लिट्ज जो थे वो सभी लेक्चर अटेंड किया करते थे। और इन्होंने जॉन रॉल्स से पूछा, सवाल किया कि आपने ये जो प्रिंसिपल तीन दिए, क्या ये हम इंटरनेशनल लेवल पर भी अप्लाई कर सकते हैं? उन्होंने अपना बुक में ही लिखा लिबर्टी प्रिंसिपल, सभी देशों को क्या है स्वतंत्रता, जितना अमेरिका को स्वतंत्रता है क्या उतना ही स्वतंत्रता वियतनाम और नेपाल को है? इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, सब देशों को इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी बराबर मिलता है, अवसर की समानता है क्या सबको? डिफरेंस प्रिंसिपल, तो क्या डिफरेंस प्रिंसिपल इंटरनेशनल लेवल पर भी लागू होना चाहिए? जो अमीर देश हैं वो गरीब देशों को पैसा दें, अमेरिका जो है कुछ पैसा जाकर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में दे दे, नामीबिया में दे दे, बोत्सवाना में दे दे जाके पैसा। तो ये जो तीनों प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस है, क्या हम लोग इसको इंटरनेशनली भी लागू कर सकते हैं? ये कौन पूछा? ये बुक लिख के, ये बुक लिख के पूछा चार्ल्स ब्लिट्ज। और चार्ल्स ब्लिट्ज को ये जवाब देते हुए द लॉज ऑफ पीपल नामक बुक लिखते हैं। ठीक बता रहे हैं ना जी, द लॉज ऑफ पीपल इनका बुक का नाम है। ओके, ये देखिए the laws of people, the laws of people लिखते हैं ये, द लॉज ऑफ पीपल, ये तीसरा बुक लिखते हैं। और इसमें जवाब देते हैं, कहते हैं कि नहीं, मेरा जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एक समाज में लागू होगा। किसी भी समाज में तुम लागू करो, लेकिन एक समाज के अंदर में ये लागू होगा, एक समाज के अंतर्गत, एक समाज में, देशों के बीच में इसको लागू नहीं होगा। थ्योरी ऑफ जस्टिस is only, मतलब माई थ्योरी ऑफ जस्टिस, माने ऐसा जॉन रॉल्स कह रहे हैं, only applicable applicable within the domestic boundary. Domestic, एक मिनट तुरंत, डोमेस्टिक, एक second, domestic boundary and not internationally. इससे बाहर जॉन रॉल्स से एक भी क्वेश्चन आ गया तो हम मूछ मुड़वाते रहते हैं, लेकिन मूछ मुड़वा लेंगे, नहीं आएगा इससे बाहर। हाँ पूछिए।
और ये जो डोमेस्टिक बाउंड्री की बात कर रहे हैं, तो ये सिर्फ अपनी कंट्री की बात कर रहे हैं कि मेरी कंट्री में ही लागू होगा?
हाँ हाँ, ना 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 ना, कोई भी कंट्री में लागू हो सकता है, अमेरिका में, इंडिया में, नेपाल में, चाइना में, भूटान में, कहीं भी।
अभी उन्होंने किसी डिनाई डिनाई भी करा कि ये इंटरनेशनली लागू नहीं होगा, ये कह रहे हैं एक समाज में लागू होगा, ठीक है।
हाँ, इंटरनेशनली बोलने का मतलब है कि दो देशों के बीच में, मान लीजिए कि देश इंडिविजुअल हो गया, देश एक पल के लिए इंडिविजुअल हो गया, ओके, तो ऐसे कि देशों को एक समान लिबर्टी देना चाहिए।
तो देश के अंदर भी तो समाज है, पर देश के अंदर भी तो समाज है ना, इनडायरेक्टली।
हाँ तो नहीं नहीं नहीं, तो ऐसे इनडायरेक्टली नहीं बोलना है, ऐसे देश के अंदर भी समाज है, वो तो बात हम समझ रहे हैं।
तो मैंने
तो देश के अंदर वाले समाज में लागू होगा, पर दो देशों के बीच में लागू नहीं होगा, ये बोलने का मतलब है।
अच्छा, तो इन्होंने स्टेट को एक इंडिविजुअल की तरह देख रहे हैं ये कोई।
हाँ, चार्ल्स चार्ल्स ब्लिट्ज ने। हाँ हाँ
ओके सर, ओके, ठीक है।
हाँ, पूछिए उदित।
यानी सर ये बोल सकते हैं ना कि जो रॉल्स की जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है वो ग्लोबल जस्टिस तो प्रोवाइड करा सकती है बट इंटरनेशनल जस्टिस प्रोवाइड नहीं करा सकती।
हम्म हम्म, हाँ बिल्कुल सही बात, ग्लोबल जस्टिस बिल्कुल प्रोवाइड करा सकती है। आप पूरे समाज में जितने भी दुनिया के समाज हैं सब में आप जस्टिस लेकर आ जाइए तो ग्लोबल जस्टिस हो गई, isn't it? You got the point? हाँ कह सकते हैं, कह सकते हैं, ठीक बात है।
हाँ सर।
तो यही था आज का क्लास, यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर किसी को डाउट है तो पूछिए, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, जितना बताए हैं उतना ध्यान में रखिएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। लेक्सिकल ऑर्डर के बारे में बताए हैं, ये डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थॉट वाला एकदम रट लीजिएगा अच्छे से, जितना भी बताए हैं इससे बाहर नहीं आने वाला है। कुछ कुछ क्वेश्चन पूछें, कोई कोई बताएगा। कम्युनिटेरियन क्रिटिक को जवाब रॉल्स ने कौन से बुक में दिया है? जो माइकल वाल्जर हैं स्फेयर ऑफ जस्टिस लिखकर क्रिटिसाइज करते हैं जॉन रॉल्स को, तो कौन से किताब में जो है वो जवाब देते हैं कम्युनिटेरियन क्रिटिक को? हाँ बिल्कुल सही, कोई हाथ खड़ा करके बताइए भाई। और और ये जो पॉलिटिकल लिबरलिज्म है उसमें कौन सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देते हैं जॉन रॉल्स पॉलिटिकल लिबरलिज्म में?
ओवरलैपिंग कंसेंसस, बहुत बेहतर, बहुत बेहतर गीत Swapna, okay correct. Distributive justice of John Rawls is based on which principle? Example, liberty principle. Uh, for your options are liberty principle, uh, equality of opportunity principle, difference principle. Difference principle, बिल्कुल सही। आप लोग का भी वही जवाब था ना?
Sir option C difference principle.
हाँ ठीक है, सही बात है। अच्छा आरती, आप एक और क्वेश्चन का तब जवाब दीजिए। आ, जो इंटरनेशनल क्रिटिक होता है, जो कॉस्मोपॉलिटन जो क्रिटिक होता है जॉन रॉल्स का, वो उसका आंसर कौन से बुक में देते हैं? उसका आंसर कौन से बुक में देते हैं बताइए। अभी हम बताएं Charles, the laws of people, right?
People.
हाँ ठीक बात है। अच्छा और क्या क्वेश्चन बनेगा, और मेरे को देखने दीजिए एक बार। अच्छा, डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में कौन कौन सा चिंतक बात करता है, कौन बताएगा? बस दो, बस दो, दो, दो नाम, चार नाम भी बता देंगे, बहुत है, चार नाम कम से कम, तो चार नाम। डिक्लाइन ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में कौन कौन से चिंतक बात करते हैं? बिल्कुल, और हाँ, David Easton, Robert Dahl, Alfred Cobban, Peter Laslett, बिल्कुल सही बात। दांते जर्मिनो आप लोग छोड़ रहे हैं, राइट? दांते जर्मिनो, हाँ ठीक है, सही है जवाब आप लोगों का। और रिवाइवल ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी से कौन कौन से दो चिंतक जुड़े हुए हैं? लियो स्ट्राउस, हाँ, और बताइए Nazmeen.
Sir John Rawls.
John Rawls और Leo Strauss, right, correct correct.
Sir Leo Strauss का नाम आपने किसी और एक में बताया था ना मुझे ध्यान।
हाँ, थॉट्स, थॉट्स ऑन मैकियावेली नामक बुक लिखा है उन्होंने मैकियावेली पर।
ओ हाँ सर, हाँ ठीक।
लियो स्ट्राउस बोलते हैं मैकियावेली को कि Machiavelli is the teacher of evil.
Evil, हाँ थॉट, हाँ।
हाँ, वो, वो चीज में,
वो क्रिट, वो क्रिटिसाइज करते हैं ना उनको।
हाँ हाँ,
Okay okay sir.
तो ये चीज में बताए थे हम। और किसी को कोई क्वेश्चन है तो पूछिए, सब रट के आइएगा अच्छे से। अच्छा, मॉड-, मॉडर्नाइजेशनल थ्योरी ऑफ, हाँ बोलिए ईशान, आप पूछिए।
कल सर कन्फ्यूशियस करा देंगे। वही आखिरी, कल हमारा आखिरी थिंकर वही बचा है सर।
कन्फ्यूशियस, हाँ करा देंगे। कन्फ्यूशियस है सिलेबस में ना?
कौन कॉन्फ्यूशियस है सिलेबस में? कॉन्फ्यूशियस तो लिखा हुआ नहीं होगा वहां मेरे ख्याल से, है क्या? नहीं है ना? नहीं तो हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग सिर्फ कॉन्फ्यूशियस को नहीं करेंगे, मेरे नोट्स में बहुत सारे थिंकर्स हैं, कॉन्फ्यूशियस ही सिर्फ थोड़ी है। अगर देखा जाए तो हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारे चिंतक के बारे में पढ़ना पड़ेगा। थॉमस एक्विनिस, सेंट ऑगस्टीन बता दिए, सिसेरो बता दिए, इपिक्यूरियस के बारे में बताना होगा, Hugo Grotius, Spinoza, Huntington, C B Macpherson, Isaiah Berlin, Pareto, Bossank, Marsilio Padua, Hegel, Immanuel Kant बताना पड़ेगा, फ्रेडरिक नीशा बताना पड़ेगा, जॉन पॉल सार्तरे बताना पड़ेगा, आ, फिर Hobbes, Frederick, T H Green, बहुत सारे चिंतक हैं, सबके बारे में दो लाइन चार लाइन दो लाइन चार लाइन बताना पड़ेगा, दो लाइन चार लाइन बताना पड़ेगा सबके बारे में। हम क्या करें, कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स ये पढ़ाकर I R ये सब बताएं कि पहले बता दें ये सब, आप लोग जैसा बोलिए, चार चार लाइन।
तो आपने आपने एक पीडीएफ शेयर किया था मॉरिस जॉन्स और उन ती, कोई शायद तीन थिंकर थे तो हमें पढ़ने का
हम्म हाँ हाँ, मायरन मायरन विनर, मॉरिस जॉन्स,
हाँ आपने ये एक, अ, करा
हाँ जेम्स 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 मैनोर।
हाँ तो सर उसमें मतलब हम सिर्फ याद कर ले या कुछ समझने का कंसेप्ट है?
नहीं नहीं, वो हम समझाएंगे, वो वापस से हम दोबारा से कराएंगे। अतुल कोहली के बारे में बताएंगे, पॉल ब्रास के बारे में बताएंगे, फिर पार्थव चटर्जी के बारे में बताएंगे, आशुतोष वार्ष्णेय के बारे में बताएंगे, आशीष नंदी हो गए उनके बारे में बताएंगे। तो इन इन लोगों के बारे में बताएंगे, बहुत सारे चिंतक हैं। फिर आ, फिर आशिमा सिन्हा है उनके बारे में, प्रणब बर्धन है, ये सब इंडियन थिंकर हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट को तो हम भूल ही गए, आ, रजनी कोठारी। रजनी कोठारी जेंट्स है कि लेडीज हैं जी? जोया हसन, बिल्कुल सही। रजनी कोठारी जेंट्स हैं कि लेडी? मेल है, राइट। हमको पहले लगता था कि रजनी कोठारी फीमेल है, और कसम हम बता रहे हैं, हमको पूरा ग्रेजुएशन तक लगते रहा है। और कल एक टीचर का हम नाम भूल रहे थे, वो भी बता रहे थे कि उनको भी ऐसा लगता था डीयू में, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, उज्जवल कुमार सिंह उनका नाम है, उज्जवल सर। उनका वाइट वाइट बाल है, वो बाल डाई नहीं करते हैं कि पता नहीं वाइट ही कलर से डाई करते, भगवान जाने। बहुत बहुत अच्छे टीचर हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स। ठीक है, तो ये ये तो ये सब थिंकर्स के बारे में हम लोगों को एक बार पढ़ना पड़ेगा। फिर रुडोल्फ एंड रुडोल्फ हैं, उनके बारे में पढ़ना पड़ेगा, बहुत बहुत सारा है, बहुत सारा। तो इस हम लोग रॉल्स को कंप्लीट कर लिए, रॉल्स में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। लैक्सिकल ऑर्डर ध्यान में रखना है, लैक्सिकल ऑर्डर में वन टू थ्री प्रिंसिपल है, उसी ऑर्डर में हम बताए भी हैं आप लोगों को। डॉर्किन का इक्वालिटी ऑफ रिसोर्सेज याद रखना है, कैपेबिलिटी अप्रोच याद रखना है आपका, इनका अमर्त्य सेन का, तो यही सब। अगर किसी का क्वेश्चन है तो प्लीज पूछिए, वरना एंड करते हैं।
हाँ उदित पूछिए।
सर सर अभी आप बोल रहे थे ना कि आप आगे क्या पढ़ा दे तो आप पहले शायद से सर आईआर पढ़ा दे।
हाँ।
उसके बाद कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पढ़ाना।
हाँ जो भी बोले, जो भी बोले, आईआर पढ़ा दें, कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाएंगे तो तीनों ही लगातार पढ़ाएंगे तो तीनों ही तो।
नहीं सर, इससे इसके बाद आईआर पढ़ा देना।
हाँ तो ठीक है, आईआर पढ़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ाना तो है ही हमको।
हाँ जी।
ठीक है, आईआर पढ़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, कॉम्पिटिटिव आईआर ही पढ़ा देंगे। जो बोलिए, अरे पढ़ना है सब दो दो तीन तीन दिन में खत्म कर देंगे, टेंशन नहीं लेना है। हाँ बोलिए अमन।
हाँ सर, पहले आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन करा दीजिए सर, क्योंकि उससे सर ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल जाता है और ज़्यादा सिलेबस नहीं तो सर पहले वही करवा दीजिए।
सबसे आएगा क्वेश्चन, कर लेते हैं जो। अच्छा हम आज पोल डालेंगे, पोल डालेंगे आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन देखिए हम दो दिन में खत्म कर देंगे। अब उसमें आप लोग
हाँ तो सर पब्लिक एड पढ़ा के बाद कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जो छोटे छोटे सेक्शन है सर उसको कवर कर लीजिए पहले प्लीज।
कॉम्पेरेटिव कर लेते हैं, कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ही पहले कर लेते हैं, क्या दिक्कत है इसमें। दो क्लास लगेगा मुश्किल से, दो क्लास लगेगा, दो क्लास में कंप्लीट हो जाएगा।
हाँ तो सर वही करना।
अब उसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता देंगे आप लोगों को। पहला क्लास एकदम कॉन्सेप्चुअल रहेगा, उसमें आप लोगों को ज़्यादा हम थ्योरी व्योरी के बारे में बता के कंफ्यूज नहीं करेंगे। दूसरे क्लास में हम पूरी तरह से आप लोगों को रटवा देंगे, जो जो चीज़ रटना रहता है वो बता देंगे, शीट दे देंगे, रट लीजिएगा, उसे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। डन,
Okay sir, thank you.
ठीक है फिर वेलकम। तो फिर अब क्लास एंड करते हैं, दस बजने ही वाला है। चलिए आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। सर आप ये कौन से बुक से पढ़ा रहे हैं, नितिन क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अरे मेरा बुक नहीं है भाई, मेरा नोट्स है, हम नोट्स से पढ़ाते हैं। ये देखिए, ये पूरा का पूरा मेरा नोट्स लिखा हुआ आपको दिखाई देगा, देख रहे हैं, जॉन रॉल्स के ऊपर है, सब चीज आपको देखने को मिल जाएगा। ये नेट का नोट्स, जेआरएफ नेट के लिए पढ़िए, CUET PG के पढ़िए, सबके लिए नोट्स है, अपने टाइम में हम बनाए थे, तो हम बुक से नहीं। अब हाँ, कहाँ से नोट्स बनाए हैं ये पूछ सकते हैं आप हमसे। नोट्स हम चार पांच बुक पढ़ के बनाए हैं अपने टाइम में। नोट्स हम पढ़ाए हैं, आ, आ, बनाए हैं। एक डीयू का प्रिपरेशन का बुक मिलता था, वो बुक आर गुप्ता का, उसमें से कुछ कुछ यूजफुल चीज उठाए हैं। फिर आ, सुब्रा रंजन का मैम का नोट्स, ऑफ कोर्स वो नोट्स से हम चीज़ों को उठाए हैं। शेफाली झा से कुछ कुछ चीज़ें हैं, कुछ कुछ चीज़ें जीएस स्कोर जो है पीयूष चौधरी सर उनके नोट्स से ली हुई हैं। तो अलग अलग थिंकर्स, अलग अलग थिंकर्स का है, अलग अलग थिंकर्स का है। तो कितना बुक पढ़िएगा आप लोग, हम लोग अपना टाइम में पढ़ के बना लिए। चौदह सौ निन्यानवे का वही फायदा है, आप लोगों को अलग से मेहनत नहीं करना पड़ेगा, बस मॉक करते जाइए अपने तरफ से, यही है। अच्छा, आज जो दो स्टूडेंट ज्वाइन किए थे वो लोग हैं बिपाशा और आ, बिपाशा और नितिन।
Sir कल क्या पढ़ाएंगे?
आप लोग हैं वहाँ? नितिन, आप, आपको समझ में आया आज का क्लास?
जी जी सर समझ में आया।
और बिपाशा है, बिपाशा जो ज्वाइन की थी आज, बिपाशा सेन, हाँ आपको समझ में आया बिपाशा आज का क्लास?
मैं हूँ।
यस सर समझ में आया।
अच्छा, तो अच्छे से पूछ लीजिएगा गीति स्वप्ना से आप लोग कैसे कैसे क्या करना है, पहले से उन लोगों को पता है। और नरेश, आपको समझ में आ रहा है ना जी?
जी सर जी।
आप चार पाँच दिन पहले ज्वाइन किए हैं नरेश?
सर समझ में आया है।
अच्छा अच्छा ठीक है, तो बढ़िया से पढ़िए, ठीक ना, अच्छे से मॉक टेस्ट लगाया कीजिए,
सर ओके सर लगाता हूँ।
एकदम एकदम अच्छे से लगाइए, सबका सिलेक्शन होगा, टेंशन नहीं लेना है। इससे बाहर क्वेश्चन ही नहीं आएगा, कहाँ से पूछेगा जी?
ओके सर।
आप लोग सब पढ़ के जाइएगा तो कुछ बचबे नहीं करेगा। हाँ, ऐसा पांच सात क्वेश्चन आएगा जो किसी को नहीं आएगा, वो हमको भी नहीं आता होगा, उसके लिए क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं। हाँ पूछिए।
सर आपको इसके बारे में ज्यादा नॉलेज होगी। एक मैंने ना मतलब अ, ये सीयूईटी का, ये डीयू में एडमिशन के लिए एक सीयूईटी और मेरिट बेस्ड दोनों कंबाइंड एडमिशन भी होते हैं, वो कैसा, उसका क्या हिसाब है?
हाँ उसका है कि फिफ्टी परसेंट सीट जो है ना, जो ड्यू के, जैसे आप तो तेग तेग बहादुर खालसा के स्टूडेंट है ना,
नहीं सर, मैं महाराजा अग्रसेन कॉलेज।
मा, महाराजा अग्रसेन कॉलेज भी तो डीयू में ही आता है ना।
हाँ जी हाँ जी।
हाँ तो वही है फिर, जो फिफ्टी फिफ्टी का हिसाब है, पचास परसेंट सीट जो है वो मेरिट बेस्ड होता है, पचास परसेंट होता है एंट्रेंस बेस्ड। मतलब आपको मार्क्स पर एडमिशन होगा फिफ्टी परसेंट सीट और फिफ्टी परसेंट एंट्रेंस पर लेगा सीयूईटी पीजी से।
नहीं सर, वो तो मुझे भी पता है। इसके अंदर ना मैंने मतलब पढ़ देखा था तो एक तो होता है कि मेरिट बेस्ड एडमिशन होगा, एक होता है कि एंट्रेंस बेस्ड होगा।
हाँ हाँ,
एक ऐसा भी ऑप्शन है जिसमें मेरिट बेस्ड और एंट्रेंस बेस्ड दोनों कंबाइंड है, मतलब उसका कुछ एक अलग से परसेंटेज बनेगा शायद से, या तो कुछ ऐसा है।
ऐसा तो मुझे पता नहीं है, इतना पता है कि जो मेरिट बेस्ड होते हैं ना और जो एंट्रेंस बेस्ड, दोनों आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आप डीयू के स्टूडेंट हैं तो अगर आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है कि हम इतना परसेंट ला रहे हैं कि मेरा मेरिट वाला में हो जाए, तो आपको ऐसे एडमिशन हो जाएगा। या ना आप साइमल्टेनियसली फॉर्म भी फिल कर सकते हैं, साइमल्टेनियसली आप एंट्रेंस का फॉर्म भी फिल कर सकते हैं अगर एंट्रेंस का हुआ।
अच्छा ओके सर। वैसे सर मैंने लास्ट ईयर लास्ट ईयर्स के कट ऑफ देखे हैं, तो जैसे अब मैं मैं जैसे मैंने अपना ही देखा है तो मैं जैसे ओबीसी कैटेगरी का हूँ, तो वो लास्ट सेवेंटी थ्री परसेंटेज तक भी आ रहा है, और मेरा जो है स- अगर अ, अभी फिफ्थ।
हम्म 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 हम्म। नहीं नहीं, तो उसमें गर्ल्स कॉलेजेस भी है, इस इस बार भी देखा जाए तो गर्ल्स कॉलेजेस भी तो है इस बार, नॉर्थ कैंपस साउथ कैंपस तो है, बट उसमें गर्ल्स कॉलेजेस भी है, जैसे माता सुंदरी हो गया, गार्गी हो गया, तो ये सब में गर्ल्स का ही एडमिशन होता है। तो वो गर्ल्स वाला कट ऑफ आप देख लिए होंगे गलती से। आप देखिए कि बॉयज कॉलेज का लास्ट कट ऑफ कहाँ गया है।
नहीं ओके सर, वैसे मैं देख लूंगा, बट मेरा जो आ रहा है वो सेवेंटी एट या एट्टी के आसपास बनेगा।
आर्यन आर्यन बता रहे हैं कि बॉयज बॉयज कॉलेज का अस्सी परसेंट गया है कट ऑफ, गया होगा, एटी गया होगा।
Okay okay.
हाँ तो वो जैसे हम लोग के टाइम में भी होता था ना, एंट्रेंस होता था तो एडमिशन होने के लिए तो 175 नंबर पे भी हो जाता था, बट लड़का लोग का नहीं होता। लड़का लोग का चौदह ही कॉलेज था, लड़की लोग का इक्कीस बाईस कॉलेज है। अब उसमें हमको उतना नाम भी याद नहीं याद है लड़की लोग के कॉलेज का। गार्गी है, माता सुंदरी कॉलेज है, फिर एक एक कैसे तो नम्रता करके कॉलेज उधर पड़ता है, उसमें भी बहुत सारा स्टूडेंट लोग था उधर, लड़की लोग उधर से आती थी। नम्रता करके कोई कॉलेज है, साइड में पड़ता है। तो ये सब कॉलेजेस है, तो गर्ल्स कॉलेजेस का भी कट ऑफ वो रहता है ना, तो गर्ल्स वाला हटा देना है। हाँ, भगनी देवी नवदिता, बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल, हम यही भूल रहे थे। मि, आ, मिरांडा में तो नहीं है मेरे ख्याल से, मिरांडा में नहीं है पॉलिटिकल साइंस, में पॉलिटिकल साइंस मिरांडा हाउस में। जो मिरांडा हाउस की लड़की लोग थी हम लोग के क्लास में, तेज तेज मिरांडा हाउस वाली होती है तेज तेज, तो वो लोग थी, वो लोग हिंदू कॉलेज में किसी का हुआ था, किसी का रामजस में हुआ था, तो वो लोग थी हम लोग में। बट जो मिरांडा हाउस है उसमें एम ए पॉलिटिकल साइंस नहीं है। तो यही हुआ हम लोग का बातचीत डिस्कशन। भगनी नवदिता ये कॉलेज भी था वहाँ, तो देख लीजिएगा बॉयज़ कॉलेज का कितना कट ऑफ जा रहा है, वरना हम भी शुरू में कट ऑफ देखे तो हमको लगा अरे एक सौ पचहत्तर, हम तो उठ के सुत के जाके एग्जाम देंगे तो मेरा हो जाएगा। फिर बाद में पता चला कि नहीं नहीं, लड़का लोग का कट ऑफ दो सौ तीस गया था, उसके नीचे कहीं किसी का कट ऑफ था नहीं। थोड़ा सा देखना पड़ता है ये सब चीज़। ओके तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले क्लास में हम लोग। यार ऐसा कुछ नहीं है जी नितिन, सबका you know this is all about, क्या उसको बोल सकते हैं हम लोग, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। मैंने इक्विटी वाला कॉन्सेप्ट बताया ना, तो इक्विटी वाला कॉन्सेप्ट है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में। रिकॉर्डिंग भी भेज देते हैं और भेज देते हैं नोट्स भेज देते हैं, और अगले क्लास से आईआर शुरू, कल से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कर दिया जाए, फिर बीच में एक बार क्लास जब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन खत्म करेंगे तो वो तो ज़्यादा हो गया भाई, स्कूटी लड़की लोग को मिल रहा है तो ये तो गलत बात है। असम में लड़की लोग को स्कूटी मिल रहा है, हमारे यहाँ तो साइकिल से ही काम चला देते हैं। अरे वाह क्या बात है, एक नंबर, तब तो बहुत अच्छा है आप लोगों के लिए। ठीक है, फिर अब हम एंड करते हैं क्लास ना, कोई बात नहीं, हम लोग स्कूटी हम खुद से भी हम लोग खरीद लेंगे, चिंता नहीं करना है। यहाँ भी साइकिल देता है झारखंड में। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में हम लोग। ओके, कल के क्लास में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ही शुरू कर देंगे। कल का क्लास कॉन्सेप्चुअल होगा, कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, क्वेश्चन वोश्चन जो आता है वो बात की बात है, पहले कुछ समझ जाए आप लोगों को, आइडिया हो जाए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। फिर अगले क्लास में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन तीन चार क्लास में हम खत्म करा देंगे। Okay done. कल का कोई वीडियो, हाँ कल का वीडियो है जी, कल का वीडियो सर्च कीजिएगा तो आ जाएगा। उसमें लिखना होगा evolution of public administration by PADHO TO AISE, ऐसा लिखिएगा तो मिल जाएगा वीडियो।
बाकी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे वीडियो नहीं है मेरा, बाकी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे एक है जिस्ट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, उसको भेज देंगे। बाकी आप ही लोग को हम पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लेना है। तो अब हम डिस्कनेक्ट कर रहे हैं ना, तो सबको good night, bye, okay, take care of yourself, और अच्छे से पढ़ते रहिए। Keep posting the question in the group, okay. आप लोग खुद से आंसर करिए, आप लोग खुद से आंसर करते हैं इसलिए हम छोड़ देते हैं। अगर आप लोगों का आंसर गलत रहेगा तो हम फिर आंसर करेंगे, ओके। आप लोग खुद से डिस्कस करते हैं तो अब क्या हम बीच में कबाब का हड्डी बने, आप लोग ठीक करते हैं। You all people give the right answers, it's all right, okay. तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, bye, good night, take care, okay. कल मिलते हैं इसी टाइम में।